हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? बढ़िया। तो मैं आप सभी का pw के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। I welcome you all to this amazing platform of pw। तो कैसे हैं आप सब, कैसी चल रही है आप सबकी पढ़ाई? आई होप सबकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी, सारे नोट्स की प्रॉपर्ली रिवीजन हो रही होगी, सारे क्वेश्चंस की प्रॉपर्ली प्रैक्टिस हो रही होगी। यस एवरीवन, तो लास्ट क्लास के अंदर हमने मूविंग चार्जेस पर जो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से फोर्स लगती है उसके सारे केसेस को इलेबोरेटली डिस्कस कर लिया था। तो आज हम चलते हैं उनके एप्लीकेशन पर, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, एनसीईआरटी में तो वो पूरा का पूरा पांच मार्क का आता ही आता है लिखने को, बिल्कुल ठीक, इवन मेंस में भी आ सकता है, ठीक है। तो आज हम शुरू करते हैं Drona JEE की सीरीज में नया कॉन्सेप्ट। ओके, चलो चलते हैं। तो क्या क्या पढ़ने वाले हैं आज, पहले तो वही देख लेते हैं। तो पहले तो हम एप्लीकेशन पढ़ने वाले हैं, जैसे मैंने बताया था, इस एप्लीकेशन का नाम है cyclotron. ओके, और फिर एक नया टॉपिक भी आज हम स्टार्ट करेंगे, magnetic force on current carrying wire, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये jee mains में और एडवांस में तो पता नहीं कितनी बार आ चुका है, ठीक है। तो इस पे बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन देना है, ठीक है। अच्छे से पढ़ाई करेंगे इस चीज की, अच्छे से क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। तो चलो भाई शुरू करते हैं cyclotron से। तो ये रहा हमारा cyclotron, ठीक है भाई। आप सबको आई होप फिगर बहुत अच्छे से दिख रही होगी, ठीक है। तो ये होता है, अभी समझाऊंगा, सीधा इसको देख के पढ़ना मत शुरू कर देना। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि ये cyclotron जो है ये होता क्या है, ये होता क्या है। तो cyclotron देखो भाई, दिख रहा है, एक मशीन टाइप दिख रही है, ठीक है। तो cyclotron क्या होता है, मशीन है, it is a machine. Machine बोले या डिवाइस बोले, ये डिवाइस है, यस, ठीक है ना भाई। तो ये एक डिवाइस है, ठीक है, जो कुछ तो करता ही होगा भाई, डिवाइस तो हर कोई ना कोई कुछ ना कुछ तो करता ही है, ठीक है। तो ये डिवाइस क्या करता है, तो ये एक ऐसा डिवाइस है, एक ऐसी मशीन है, ठीक है ना, जो चार्जेस को एक्सेलरेट करता है बहुत हाई स्पीड पर, ठीक है। तो it is a device that accelerate charges, that accelerate charge particles to a very very high speed, very very high speed.
ओके, तो ये चार्ज पार्टिकल्स को ना बहुत हाई स्पीड पर एक्सेलरेट करता है, बहुत हाई स्पीड पर। ओके, तो मतलब क्या हुआ इसका कि जो उनका वी होता है, जो स्पीड होती है, ये वेरी हाई होता है, बहुत ज्यादा स्पीड होती है। ओके, वेरी वेरी हाई। तो इससे जो काइनेटिक एनर्जी भी होती है वो भी वेरी हाई होती है। ओके, तो क्या है ये? ये एक मशीन है, एक डिवाइस है जो हम यूज करते हैं चार्ज पार्टिकल्स को एक्सेलरेट करने के लिए, ताकि उनकी स्पीड बहुत गजब और बहुत ही भयंकर हो जाए। ठीक है, तो बहुत ही भयंकर स्पीड देने के लिए हम ये डिवाइस को यूज करते हैं। तो अब पहले समझते हैं कि इस डिवाइस में है क्या क्या। ठीक है, बहुत अच्छे से समझते हैं। तो देखो भाई, यहां पे आपको दिख रहा है एन, ये है नॉर्थ पोल मैग्नेट का और ये है साउथ पोल मैग्नेट का। ठीक है, ये है नॉर्थ पोल और ये है साउथ पोल मैग्नेट का। तो जो मैग्नेटिक फील्ड्स होंगी नॉर्थ पोल से साउथ पोल जाएंगी, भाई सबको पता है। जो मैग्नेटिक फील्ड होंगी वो तो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ जाएंगी। ओके, तो ये मैग्नेटिक फील्ड्स के लिए होता है। हम मैग्नेट का एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल ऊपर नीचे रख देते हैं ताकि एक मैग्नेटिक फील्ड जो है वो क्रिएट हो जाए ऊपर से नीचे। ओके सर, ये बीच में क्या है? ये बीच में क्या है सर? हमें थोड़ा सा ना धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा है, बिल्कुल ठीक। तो ये बीच में है क्या? इसको हम कहते हैं सेमी सर्कुलर डिस्क। ठीक है, थोड़ा सा बना के दिखा देता हूं इधर मैं, ध्यान से देखो भाई। ये हमारी जो है ये एक सेमी सर्कुलर डिस्क है, ऐसे ऐसे सेमी सर्कुलर जो है ये डिस्क है। ठीक है, ऐसे ये सेमी सर्कुलर डिस्क होगी हमारी, बिल्कुल ठीक। ऐसे ही ये वाली भी डिस्क है एक सेमी सर्कुलर डिस्क। तो ये दो सेमी सर्कुलर डिस्क है हमारे पास, ऐसे, बिल्कुल ठीक। तो I hope आपको वो सेमी सर्कुलर डिस्क जो है ये अच्छे से अब दिखाई देनी शुरू हो गई होंगी कि ये दो डिस्क हैं। ठीक है, सेमी सर्कुलर डिस्क है। ये किसकी बनी हुई है? ये मेटालिक डिस्क है, ये कंडक्टर्स की बनी हुई है, मेटल की बनी हुई है। ठीक है भाई, तो ये एक सेमी सर्कुलर डिस्क होती है, दो दो सेमी सर्कुलर डिस्क आमने सामने जो मेटल की बनी हुई है और अंदर से हॉलो होती है, खाली। जैसे ये कमरा है, इस कमरे में कुछ भी घुस सकता है, क्यों? अंदर से खाली है। वैसे ही ये दो डिस्क हैं, मेटालिक डिस्क हैं, हॉलो डिस्क हैं, इनके अंदर कोई भी घुस सकता है। ठीक है, तो ये हमारी मेटालिक डिस्क हो गई। तो इनको ना अच्छे से यहां बनाते हैं पहले और इनका ना वर्क समझते हैं कि ये काम कैसे करती है मशीन। ठीक है, तो इसका आपको डायग्राम कैसे बनाना है पहले वो देखते हैं। ठीक है, इसका आपको डायग्राम कैसे बनाना है वो देखते हैं। तो अब हम समझने वाले हैं working of cyclotron, working of cyclotron, ठीक है, कि ये cyclotron जो है हमें पता है कि ये चार्ज पार्टिकल्स को बहुत हाई स्पीड के लिए एक्सेलरेट करता है, पर कैसे? यही तो काम समझना है कि ये एक्सेलरेट कैसे कर पाता है, हमें वो वर्किंग समझनी है, ठीक है। तो वर्किंग ऑफ cyclotron समझना है। तो अब भैया ध्यान से देखो जरा इधर, ये फिगर आपको दिख रही है, ठीक है। इसको हम अगर ऊपर से देखें, इसको अगर हम ऊपर से देखें, ऊपर से देखें, हमेशा सर ऊपर से देखते हो, आज आप नीचे से देखिए इसको, ठीक है। तो आज हम इसको नीचे से देखते हैं। तो अगर मैं इसको नीचे से देखूं तो मैं ये देखूंगा कि मैग्नेटिक फील्ड जो है ऊपर से नीचे मेरी आंखों की तरफ आ रही है। देखो ऊपर से नीचे मेरी आंखों की तरफ आ रही है, ठीक है। तो हम, हम इसको अब नीचे से देखने वाले हैं, नीचे से देखने वाले हैं। तो नीचे से देखूंगा तो मेरे को दो सेमी सर्कुलर डिस्क दिखाई देंगी, ऐसे ऐसे, ये दो सेमी सर्कुलर हमें डिस्क दिखाई देंगी, ठीक है ना। तो ये डिस्क है दो दो, इनको मैं नीचे से देख रहा हूं ऐसे, तो ये मेरे को दो डिस्क दिखाई देंगी, सेमी सर्कुलर डिस्क, ठीक है। तो ये होती क्या है? ये होती है hollow metallic semi circular disc, ये चीज है, ठीक है। इनका नाम भी होता है, इनका नाम क्या है? इसका नाम होता है डी वन, डिस्क वन, और ये होता है डिस्क टू, ठीक है। इनको डीज भी बोला जाता है, D double E S, okay. तो ये दो सेमी सर्कुलर डिस्क है जिनको हम किताबों में पढ़ोगे तो डीज बोला जाएगा, ठीक है ना। तो ये डीज हैं, ओके। अब, अब ध्यान से देखना, अब हम क्या करते हैं, ये मेटालिक डिस्क है, ओके, ये मेटालिक डिस्क है, हमने इनको कनेक्ट किया इससे। सर ये क्या भयंकर सी चीज लगा दी आपने, ठीक है। तो ये क्या है, ये क्या है? इसे हम कहते हैं ऑल्टरनेटिंग सोर्स। अभी समझाता हूं, इसके बारे में ज्यादा सोचना मत। इसे हम कहते हैं ऑल्टरनेटिंग सोर्स, ऑल्टरनेटिंग सोर्स या फिर ऑसिलेटर। ऑसिलेटर ये वोल्टेज प्रोवाइड करता है, ये पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो प्रोवाइड करता है, ठीक है। ये एक ऑल्टरनेटिंग सोर्स है जो पोटेंशियल डिफरेंस, जैसे बैटरी होती है बिल्कुल वैसा ही है ये, ठीक है, जैसे बैटरी होती है बिल्कुल ये वैसा ही है, ठीक है ना। तो ये ऑल्टरनेटिंग, इसको बैटरी बोल सकते हो, ठीक है ना, इन सिंपल लैंग्वेज, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में लेकिन ये सिंपल लैंग्वेज पेपर में नहीं लिखनी भाई, ठीक है, ये सिंपल लैंग्वेज जो है ये पेपर में नहीं लिखनी है, ये पेपर में तो ये लिख के आना है ऑल्टरनेटिंग सोर्स या फिर ऑसिलेटर। सिंपल लैंग्वेज में समझने के लिए, हमारे लिए हम इसको क्या समझ सकते हैं, हम इसको समझ सकते हैं कि भाई ये ऑल्टरनेटिंग बैटरी है, ये ऑल्टरनेटिंग बैटरी है, ठीक है। तो ये ऑल्टरनेटिंग बैटरी हम इसको समझेंगे जो बहुत ही हाई पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि हाई वोल्टेज प्रोवाइड करती है, वेरी वेरी हाई वोल्टेज, ठीक है, very very high voltage provide करती है। तो यहां पे हम लिख देते हैं भाई कि ये क्या प्रोवाइड करती है, ये हमें प्रोवाइड करती है वेरी हाई वोल्टेज यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, बहुत हाई वोल्टेज। और क्योंकि ये ऑसिलेट भी कर रही है, ये जो बैटरी है ये ऑसिलेट कर रही है, ऐसे ऑसिलेट कर रही है, ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रही है बैटरी, ठीक है ना, तो इसकी फ्रीक्वेंसी भी होगी, तो इसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है वो भी बहुत हाई होती है, ठीक है, फ्रीक्वेंसी वेरी वेरी हाई, बहुत हाई फ्रीक्वेंसी होती है इसकी भाई। ओके, तो ये चीज है हमारा। अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद बहुत ध्यान से सुनो, ठीक है, यहां पे एक डिफ्लेक्टर लगा होता है, यहां पे क्या होता है, एक डिफ्लेक्टर लगा होता है ऐसे, ये हमारा है डिफ्लेक्टर, ठीक है, और यहां पे एक छोटा सा होल होता है, होल, ठीक है, ऐसे होल होता है, इसको हम लिखते हैं एग्जिट, इसको हम लिखते हैं एग्जिट, ठीक है। तो ये हमारी सेमी सर्कुलर डिस्क हो गई, ठीक है, ये हमारी सेमी सर्कुलर डिस्क हो गई। और इससे हमने क्या कनेक्ट कर रखा है भाई, इससे हमने कनेक्ट कर रखा है यहां पर ऐसे वेरी हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर, ठीक है, बहुत हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर कनेक्ट कर दिया है। ये हमारा नॉर्थ पोल है, ये हमारा साउथ पोल है, और ऊपर से नीचे मैग्नेटिक फील्ड आ रही है। हम इसको देख रहे हैं नीचे से, हमारी आंखें जो हैं वो तो ये रही, हमारी जो आंखें हैं वो तो ये रही, तो मैग्नेटिक फील्ड जो है हमारी आंखों की तरफ आ रही है, ठीक है, मतलब मैं इसको ऐसे देख रहा हूं तो मैग्नेटिक फील्ड जो है मेरी आंखों की तरफ आ रही है, यानी कि बाहर की तरफ। ओके, तो सारी मैग्नेटिक फील्ड जो है ऐसे बाहर की तरफ होगी, बाहर बाहर की तरफ होगी। यहां पे डॉट बना देते हैं, ठीक है, यहां पे डॉट बना देते हैं, मैग्नेटिक फील्ड जो होंगी ऐसे बाहर की तरफ होंगी।
ऐसे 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 मैग्नेटिक फील्ड जो होंगी ऐसे बाहर की तरफ होगी, ठीक है भाई। ये हो गया हमारा मैग्नेटिक फील्ड। नॉर्थ पोल बोर्ड के उस तरफ है, साउथ पोल बोर्ड के इस तरफ है जहां मैं खड़ा हूं। तो मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ ऐसे बाहर की तरफ आ रही है ऐसे। ओके, तो ये डायग्राम जो है ये होता है cyclotron. तो ये हमें बनाना है। ओके, ऐसा डायग्राम हमें बनाना है, ऐसी लेबलिंग हमें करनी है पेपर के अंदर, ठीक है। जब भी कोई पूछेगा भैया cyclotron बताओ जरा, तो ऐसे बनाओगे तो उसके लिए चाहिए भाई बहुत बड़ी कला, ठीक है। हमें ऐसे बनाना आता है, हम ऐसे बना देंगे। ओके, तो चलो भाई फिर अब हम इसके वर्किंग जो है वो प्रॉपरली पढ़ते हैं। चलो भाई फिर इसको ना आ, समझते हैं अच्छे से, इसकी वर्किंग समझते हैं। ओके, तो देखो भाई ये हमारा हो गया D1 और D2, ठीक है, semi circular hollow metallic disc. तो इसको हम लिख देते हैं यहां पर D1, इसको हम लिख देते हैं यहां पे D1 और इसको हम लिख देते हैं D2, ठीक है। तो ये तो हमारी दोनों semi circular hollow metallic D's हो गई। ओके, ये हो गया ऑसिलेटर, ठीक है, बैटरी हो गई एक तरीके से, ये एक तरीके से बैटरी हो गई। तो ये ऑसिलेटर होता क्या है पहले वो समझ लेते हैं, ठीक है। ऑसिलेटर होता क्या है पहले वो समझ लेते हैं वर्किंग के लिए। तो देखो ऑसिलेटर को हम बनाते हैं ऐसे, ठीक है, ये हमें एक बैटरी की तरह हम इसको ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है ना। ये बैटरी की तरह हमें वो पोटेंशियल डिफरेंस जो है प्रोवाइड करता है। तो ये ऑसिलेट करता है। कैसे ऑसिलेट करेगा देखो भाई, कैसे ऑसिलेट करेगा। For a certain time, for a certain time ये इस तरीके से बैटरी का यूज करेगा। ओके, कुछ टाइम पे, कुछ टाइम के लिए ये वाला डी पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड होगा, ये वाला जो डी है ये नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट होगा। कुछ टाइम के लिए ये बैटरी जो है ये इस तरीके से बिहेव करेगी, ठीक है। And for a certain time, for a certain time, कुछ टाइम के लिए ये जो ऑसिलेटर है ये फिर बाद में ऐसा बैटरी बन जाएगा, ठीक है ना। ये पॉजिटिव से कनेक्ट हो जाएगा और ये नेगेटिव से कनेक्ट हो जाएगा। बात आई समझ में? कुछ टाइम के लिए ये वाली जो डी होगी D1, ये पॉजिटिव हो जाएगी और D2 जो है वो नेगेटिव हो जाएगी। देखो ऐसे बैटरी बना देगा ये, और बाद में कुछ टाइम के लिए ये अपना पोलैरिटीज को स्विच कर लेगा, ठीक है ना, अपने पोलैरिटीज जो है ये बदल लेगा। अब फिर बाद में ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है, ऐसे बैटरी बन जाएगी। तो कभी ये पॉजिटिव ये नेगेटिव हो जाएगा, फिर ये ऑसिलेट कर रहा है तो ये अपने पोलैरिटीज को स्विच कर लेगा कुछ टाइम के लिए, ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये नेगेटिव हो जाएगा, ऐसे। तो ऑसिलेटर ये करता रहता है, ये बदलता रहता है, ऐसे करके बदलता रहता है ये, ठीक है ना। तो कभी ये पॉजिटिव ये नेगेटिव है, थोड़ी देर बाद ये पॉजिटिव ये नेगेटिव हो जाएगा, फिर थोड़ी देर बाद दोबारा से ऐसे पलट के ये आ जाएगा, फिर थोड़ी देर बाद ये हो जाएगा, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, तो ऐसे करते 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 ये ऑसिलेट करता है। और इसकी फ्रीक्वेंसी जो है बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी है, तो ये बहुत जल्दी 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 ऐसे स्विच करता है, बहुत जल्दी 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 ऐसे स्विच करता है, ठीक है ना, बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी है इसकी। तो अब इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी वो भी निकालेंगे, होती बहुत ज्यादा है और लेकिन हम निकालेंगे वो फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, ठीक है। अभी बस चलते रहो साथ साथ, जो समझा रहा हूं उसको ध्यान से सुनो। तो ऑसिलेटर सबको समझ में आ गया, फटाफट कमेंट सेक्शन में लिख दो कि यस सर ऑसिलेटर हमें समझ में आ गया कि ऑसिलेटर क्या होती है। अरे सर ऑसिलेटर बहुत ही हाई फाई टर्म है, हमें तो ये बैटरी ही लगती है, कभी बैटरी का पॉजिटिव इधर होगा कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, बस ये ऑसिलेट कर रहा है, इसलिए इसका नाम जो है ऑसिलेटर रख दिया गया है, ठीक है, ये भी हो गया। चलो अब हम इसका वर्किंग समझते हैं कि ये काम कैसे करता है, ठीक है। अब समझते हैं इसका वर्किंग कि ये काम कैसे करता है। तो देखो भाई, यहां पे पहले हम समझ लेते हैं कि ये वाली जो डिस्क है ये पॉजिटिव है और ये वाली डिस्क जो है ये नेगेटिव है, ठीक है ना। ये जो ऑसिलेटर है उसने पॉजिटिव पोटेंशियल इस डिस्क को दिया और नेगेटिव पोटेंशियल इस डिस्क को दिया, ओके। तो सबसे पहले फर्स्टली, सबसे पहले firstly consider D1 positive potential और D2 नेगेटिव पोटेंशियल। तो अगर ऐसा हुआ, अगर ऐसा हुआ, ये दो डीज हैं सेमी सर्कुलर, ठीक है, इसको हमने बोला D1 और इसको हमने बोला D2, ये पॉजिटिव पोटेंशियल पे है, ये नेगेटिव पोटेंशियल पर है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरफ होगी? पॉजिटिव से नेगेटिव होगी ऐसे। इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो पॉजिटिव से नेगेटिव होगी ऐसे, बिल्कुल ठीक। इलेक्ट्रिक फील्ड जो आएगी वो यहां से यहां आएगी, पॉजिटिव से नेगेटिव इस तरफ, इस तरफ आएगी। तो अगर मैं चार्ज पार्टिकल को यहां पे रखता हूं, चार्ज पार्टिकल को यहां पे रखता हूं, ठीक है, ऐसे रखता हूं, तो ये खटाक से भागेगा। ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये एग्जर्ट करेगी force on this charge particle, okay. This electric field This electric field exert force on charge particle, on charge particle, ठीक है। ये चार्ज पार्टिकल पे फोर्स एग्जर्ट करेगी, वो फोर्स कितना होगा भाई? वो फोर्स होगा क्यू ई। सिंपल सिंपल बात, ये फोर्स जो होगा ये फोर्स होगा क्यू ई, ठीक है। बहुत भयंकर फोर्स लगाएगी। सर भयंकर कैसे कह सकते हो? फोर्स लगाएगी, आप ये बोल सकते हो ये फोर्स बहुत भयंकर होगी, बहुत ज्यादा होगी, ये कैसे कह सकते हो? अरे भाई ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड को हम लिखते हैं potential difference upon distance, dV by dr, sir minus dV by dr, पढ़ा हुआ ना ये। पोटेंशियल डिफरेंस को अगर डिस्टेंस से डिवाइड कर दोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाती है। अब इन दोनों के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो तो बहुत हाई होगा, हाई पोटेंशियल डिफरेंस, बहुत हाई, वेरी वेरी हाई, ये होगा हमारा वेरी हाई, यानी कि हिंदी में बोले तो भयंकर, भयंकर होगा ये, ठीक है ना। और इन दोनों के बीच में जो ये गैप होता है डी, ये होता है छोटा, ये होता है बहुत छोटा। तो ये है बहुत हाई और ये है बहुत छोटा, तो हमारी जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी ये आएगी सुपर भयंकर, ठीक है भाई। न्यूमरेटर है बहुत ज्यादा और डिनोमिनेटर है बहुत छोटा, तो ये जो डेल्टा ई, ये जो ई आएगा ये बहुत ज्यादा आएगा, बहुत भयंकर, इसको हम बोलते हैं सुपर भयंकर, ठीक है, ये बहुत ज्यादा आएगा। तो क्योंकि ई बहुत ज्यादा है, ये बहुत ज्यादा है, वेरी हाई, तो ये जो फोर्स भी होगी वेरी हाई, ये बहुत ज्यादा फोर्स होगी, ठीक है ना। तो अब अगर फोर्स ज्यादा है तो एक्सेलरेशन जो है पार्टिकल का, यानी कि क्यू ई बाय एम, ये भी बहुत ज्यादा होगा, वेरी हाई, ओके। तो इसकी स्पीड बहुत ज्यादा बढ़ेगी, ठीक है ना। ये जो चार्ज पार्टिकल है ये खटाक से इधर जाएगा, ऐसे खटाक से ये इधर जाएगा, बहुत तेजी से जाएगा, खटाक से, ठीक है, ये बहुत तेजी से इस डी में जाके घुस जाएगा। अब ये जो डी बनी है ये मेटल की बनी है, ये जो डी बनी है ये मेटल की बनी है, ओके। तो ये हमारा हो गया पहले तो। अब हम क्या लिखेंगे यहां पर, अब हम ये लिखेंगे नाउ चार्ज पार्टिकल, ये जो चार्ज पार्टिकल है, ओके, ये जो चार्ज पार्टिकल है मूव्स into D2। ये कौन सी डिस्क में जाके, सेमी सर्कुलर डिस्क में जाके घुस गया? D2 वाली डिस्क में जाके घुस गया, ठीक है ना। तो ये D2 वाली जो डिस्क है उसमें जाके ये घुस गया, ठीक है, जो कि मेटल की बनी है। मेटल के अंदर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है। Okay, so moves into D2 where net electric field is zero, जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो जीरो है। ओके, तो ये जो चार्ज पार्टिकल है ये खटाक से भागा इधर और ये जाके इस डिस्क में घुस गया, और ये डिस्क बनी है मेटल की, और इस मेटल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड होता है जीरो। बिल्कुल ठीक। अब मेटल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है तो there will be no electric force, electric field force ही नहीं लगा पाएगी। जब इलेक्ट्रिक फील्ड है ही नहीं मेटल के अंदर, डिस्क के अंदर, तो वो फोर्स कहां लगाएगी? लगाएगी ही नहीं। लेकिन भाई मैग्नेटिक फील्ड तो है, मैग्नेटिक फील्ड तो है, तो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो तो बाहर की तरफ है, ये तो फोर्स एग्जर्ट कर सकती है, ये फोर्स डिस्क के अंदर लगा सकती है। ये जो मैग्नेटिक फील्ड है, जैसे ही चार्ज पार्टिकल डिस्क में घुसेगा, मैग्नेटिक फील्ड इस पे फोर्स लगा देगी। वी किस तरफ है? इस तरफ। तो सारी उंगलियां वी की तरफ ऐसे, पाम मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड आ रही है बाहर, ऐसे बाहर आ रही है, ऐसे बाहर आ रही है, ठीक है। तो अपनी उंगलियां जो हैं, फिंगर्स जो हैं, इन डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी, देखो चार्ज पार्टिकल ऐसे घुस रहा है, तो सारी फिंगर्स वेलोसिटी की डायरेक्शन में, जो पाम है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, और बंद कर दूंगा तो थंब आएगा नीचे, तो जैसे ही ये अंदर घुसेगा मैग्नेटिक फील्ड इस पे फोर्स लगाएगी नीचे की तरफ। ओके, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, but but there is magnetic field, there is magnetic field, यहां पे मैग्नेटिक फील्ड तो होगा ही, यहां पर मैग्नेटिक फील्ड जो है वो होगा, but there is magnetic field inside D2 जो फोर्स करेगा, विच फोर्सेस द चार्ज, वो चार्ज को फोर्स करेगा, force the charge in circular motion, in circular motion.
बिल्कुल ठीक है ना। तो ये चार्ज को सर्कल में घुमा देगा, जैसे ही लगेगा इस पे नीचे की तरफ फोर्स लगेगा और ये ऐसे सर्कल में घूम जाएगा, सेमी सर्कल में घूम जाएगा ऐसे, वापस से ये ऐसे सर्कल में घूम जाएगा ऐसे, इस तरीके से, ठीक है। नहीं दिखाई दे रहा है तो यहां पे हम इससे बना देते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे सर्कल में घूम जाएगा बिल्कुल इस तरीके से, ठीक है ना, और वापस डिस्क के बाहर आएगा, वापस डिस्क के बाहर आएगा। अब ये मेरे को बताइए ये कितने टाइम में बाहर आ जाएगा, फटाफट मेरे को ये बताओ जल्दी से कि ये कितने टाइम में बाहर की तरफ आ जाएगा, जल्दी बताओ। तो भाई कितना टाइम होगा ये, ये कितना टाइम होगा, ठीक है, फटाफट हम वो देखते हैं, फटाफट हम वो देखते हैं। ओके, तो ध्यान से देखिए जरा इधर, बहुत ध्यान से देखिए। अब ये चार्ज पार्टिकल जो है ये बाहर आया है, तो अब हम क्या बोलेंगे भाई इसमें, अब हम क्या बोलेंगे, तीसरा part, charge particle perform semi circular, मतलब circular motion, okay, perform circular motion in D1। Charge particle ने D1 में सेमी सर्कल कंप्लीट कर लिया, ठीक है, है तो ये सेमी सर्कुलर मोशन ही है ना, सर्कुलर पाथ पे ही चल रहा है, लेकिन इसने आधा सर्कल कंप्लीट किया है। ओके, तो charge perform circular motion in D1, okay, so time taken, time taken to come out of D1, कितना टाइम लेगा भाई ये, जल्दी से बताओ फटाफट कमेंट करके। आधा सर्कल को कंप्लीट करने में ये कितना टाइम लेता है, ठीक है, कितना टाइम लेता है, इसका मास भी हम एम लिख देते हैं। अब जल्दी से बताइए, आधा सर्कल को कंप्लीट करने में कितना टाइम लेगा ये, फटाफट कमेंट करके बताओ जल्दी से। पॉज करो वीडियो, टाइम स्टैम्प के साथ कमेंट करो, ठीक है, कि सर आपने टाइम पूछा था, ये रहा वो टाइम। ओके, तो time taken to come out of D1, तो वो टाइम कितना होता है, वो टाइम होता है पाई एम अपॉन क्यू बी, है ना भाई। पूरा सर्कल कंप्लीट अगर हमें करना है, अगर हमें करना है पूरा सर्कल कंप्लीट, तो अगर हमें पूरा सर्कल कंप्लीट करना है तो उसके लिए जो टाइम लगता है वो लगता है two pi M upon Q B. लेकिन इसने तो आधा ही सर्कल कंप्लीट किया है ना, इसने D1 में आधा ही सर्कल कंप्लीट किया है, तो उसके लिए टाइम भी जो लगेगा वो आधा लगेगा, बिल्कुल ठीक। तो 2 पाई एम क्यू बी जो होता है उसका आधा टाइम लगेगा, which is pi m upon Q B. बहुत सिंपल बात है, बहुत सिंपल बात है। तो इतने टाइम में ये चार्ज पार्टिकल बाहर आ जाएगा, इतने टाइम में ये जो चार्ज पार्टिकल है ये बाहर की तरफ आ रहा होगा, बाहर की तरफ आ रहा होगा ऐसे, ठीक है। इतने टाइम में ये चार्ज पार्टिकल बाहर की तरफ आएगा। अब इतने टाइम बाद ये जो बैटरी है ये अपनी पोलैरिटी को स्विच कर देगी। इतने टाइम बाद बैटरी को पोलैरिटी जो है वो स्विच करना चाहिए। Okay, so after this time, after this time battery should change, या फिर हम बोले स्विच इट्स पोलैरिटी, ये अपनी पोलैरिटी को स्विच करेगा इतने टाइम बाद, बिल्कुल ठीक। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि ये हमारी डीज हो गई, ठीक है, ये है D1 और ये है D2। अब ये जो बैटरी है इसको पॉजिटिव दे देगी, इसको नेगेटिव दे देगी, ताकि इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ आ जाए। अब अब इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ आ जाए, बिल्कुल ठीक। तो पार्टिकल के पास पहले से ही कुछ स्पीड थी, पहले से ही कुछ स्पीड थी, वो उस स्पीड से घूमा, वो उस स्पीड से घूमा, ठीक है, क्योंकि डी के अंदर जब हम गए तो इलेक्ट्रिक फील्ड थी जीरो, इलेक्ट्रिक फील्ड भाई कोई फोर्स नहीं लगाएगी। जैसे ही इस डिस्क में घुसे, इस वाली डिस्क में घुसे जैसे ही हम, तो इस डिस्क में मैग्नेटिक फील्ड है और वो इस चार्ज पार्टिकल को सेमी सर्कल में घुमाएगी, तो स्पीड तो चेंज नहीं होने वाली, ठीक है। लेकिन जैसे ही ये चार्ज पार्टिकल बाहर आएगा, ठीक है, ये जो हमारा बैटरी है, इस बैटरी का पोलैरिटी स्विच हो जाएगा, इस बैटरी का जो पोलैरिटी है स्विच हो जाएगा। यहां पे वो इसको पॉजिटिव दे देगी, इसको नेगेटिव दे देगी, ताकि इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ आ जाए, ठीक है, ये वाली जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये इस तरफ आ जाए, ओके। तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड जो है, अब ये पॉजिटिव हो चुका है, ठीक है भाई, ये जो है ये पॉजिटिव हो चुका है और ये नेगेटिव हो चुका है। अब क्या हो जाएगा भाई, अब ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ आएगी, तो इलेक्ट्रिक फील्ड फिर से बहुत ज्यादा है, फोर्स बहुत ज्यादा लगेगी, एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो ये जो चार्ज पार्टिकल है, ये जो चार्ज पार्टिकल है ये खटाक से इधर आएगा, खटाक से इधर आएगा। अब जैसे ही इस डिस्क में घुसा, ओके, तो particle will increase its speed even more, वो अपनी स्पीड को और ज्यादा इंक्रीज करेगा, will increase its speed even more.
बहुत ज्यादा तेजी से अपनी स्पीड इंक्रीज करेगा। ओके, यहां पे लिख देते हैं increase its speed even more and enter करेगा D2 को, और फिर वो D2 में एंटर कर जाएगा। D2 में एंटर करते ही इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो जीरो हो जाएगी, लेकिन देयर इज मैग्नेटिक फील्ड जो कि जीरो तो नहीं है। डिस्क में घुसेगा जैसे ही तो बाहर की तरफ भाई मैग्नेटिक फील्ड आ रही है ना, वो इसको वापस से सर्कल में घुमाएगी और ये वापस से ऐसे सर्कल में घूमेगा, ठीक है, वापस से ऐसे जो है सर्कल में घूमेगा, बिल्कुल ठीक। और कितना टाइम लगाएगा, अब अब स्पीड जो है वो बढ़ चुकी है, ठीक है, लेकिन टाइम कितना लगेगा इसको to come out of D1, फटाफट बताइए। अच्छा, यहां पे मैंने D2 लिख दिया है, यहां पे D1 आएगा, बिल्कुल ठीक। क्या आएगा यहां पे? D1 आएगा, बिल्कुल ठीक। तो यहां पे अपना D1 आएगा। तो ये D1 में घुसी और D1 में घुसने के बाद इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो गई, है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो गई क्योंकि जो डिस्क है वो तो मेटल की बनी है, मेटल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है नेट, ठीक है। तो ये मेटल के अंदर बनी है और यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, तो ये जो है हमारा घुस गया अंदर और फिर मैग्नेटिक फील्ड ने इस पर फोर्स लगाया, ऊपर की तरफ सेमी सर्कुलर मोशन करेगा ये, और कितने टाइम बाद ये बाहर आ जाएगा, ठीक है ना। But there is magnetic field, okay, जो फोर्स करेगा दोबारा से, which force particle in circular motion, circular motion में दोबारा से इस पार्टिकल को ले आएगा, ठीक है ना। एंड जो पार्टिकल है will come out of D1 कितने टाइम में, कितने टाइम में वापस आ जाएगा? इन आधे सर्कल को कंप्लीट करने में टाइम फिर से कितना लगता है, पाई एम अपॉन क्यू बी, है ना। ये तो स्पीड पे डिपेंड ही नहीं करता ना, do not depend on speed, है ना भाई, ये स्पीड पे जो है ये डिपेंड नहीं करता है, बिल्कुल ठीक। तो अब ये स्पीड पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है, तो स्पीड तो बढ़ गई लेकिन सेमी सर्कल घूमने में जो टाइम लगेगा वो टाइम स्पीड पे डिपेंड नहीं कर रहा, वो तो अभी भी इतना ही रहेगा पाई एम अपॉन क्यूबी के बाद, ठीक है ना, इतना ही रहेगा पाई एम अपॉन क्यूबी। तो अब अगर स्पीड इतनी ही है हमारी पाई एम अपॉन क्यूबी, और जैसे ही ये बाहर आएगा ये ऑसिलेटर जो है फिर से अपने पोलैरिटीज को स्विच कर लेगा, बिल्कुल ठीक, फिर से अपने पोलैरिटीज को क्या कर लेगा, ऐसे स्विच कर लेगा। तो जैसे ही अपने पोलैरिटीज को वापस से स्विच कर लेगा, ठीक है, क्या होगा भाई, क्या होगा, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ भाई क्या होगा। यहां पे प्लस हो जाएगा, सॉरी यहां प्लस हो जाएगा और यहां पे माइनस। अब इलेक्ट्रिक फील्ड फिर से इधर आएगी, फिर से इधर आएगी, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी फिर से इधर आ जाएगी। ये चार्ज पार्टिकल फिर से खटाक इधर भागेगा, बहुत जोर से भागेगा, और जैसे ही ये डिस्क में घुसेगा फिर से इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो। अब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो गई, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड इसे फिर स्पीड बढ़ चुकी है तो ये बड़े सर्कल में घुमाएगा इसको, सेमी सर्कल में। मैग्नेटिक फील्ड इसको वापस से बड़े सर्कल में घुमाएगा ऐसे, ठीक है। तो सेमी सर्कल में घुमाया और फिर ये कितने टाइम बाद फिर से बाहर निकलेगा, इतने ही टाइम बाद फिर से बाहर निकलेगा। Pi M upon Q B speed पे डिपेंड नहीं कर रहा है, इसलिए तो स्पीड पे डिपेंड नहीं कर रहा है, सिर्फ मास क्यू और बी पे डिपेंड कर रहा है जो कि चेंज नहीं हो रहे। तो इतने टाइम बाद वो वापस से बाहर निकलेगा और जैसे ही यहां पर आएगा बैटरी अपनी पोलैरिटी फिर से चेंज कर लेगी। अब फिर से ये हो जाएगा पॉजिटिव और ये हो जाएगा नेगेटिव। अब इलेक्ट्रिक फील्ड फिर से इधर हो गई, फिर से इधर हो गई, तो ये जो चार्ज पार्टिकल है फिर से इधर तेजी से स्पीड बढ़ाएगा। अब स्पीड बढ़ गई है, स्पीड जो है वो फिर से बढ़ गई। जैसे ही ये इस वाली डिस्क में आएगा इलेक्ट्रिक फील्ड फिर जीरो, मैग्नेटिक फील्ड तो है, अब स्पीड बढ़ गई है तो बड़े रेडियस का सेमी सर्कल बनेगा, ऐसे ऐसे घूमेगा पार्टिकल ऐसे। और जैसे ही ये बाहर आएगा, कितने टाइम बाद बाहर आएगा, फिर से इतने टाइम बाद बाहर आएगा, स्पीड पे डिपेंड नहीं करता ये टाइम, बिल्कुल ठीक। तो सेमी सर्कल घूमने में ये वाला फिर से इतना टाइम लगेगा, ठीक है। अब जैसे ही ये बाहर आया इतने टाइम बाद फिर से पोलैरिटीज चेंज हो जाएंगी, ठीक है, फिर से पोलैरिटी जो है वो क्या हो जाएंगी, चेंज हो जाएंगी। यहां पे फिर से माइनस आ जाएगा और यहां फिर प्लस, इलेक्ट्रिक फील्ड फिर इस तरफ हो जाएगी। तो चार्ज पार्टिकल जो है वो इस तरफ फिर भागेगा बहुत तेजी स्पीड से और स्पीड बढ़ जाएगी उसकी, है ना। पहले यहां पे स्पीड बढ़ी, फिर इधर स्पीड बढ़ी, फिर इधर और स्पीड बढ़ी, फिर इधर और स्पीड बढ़ी, फिर इधर और स्पीड बढ़ी, तो उसकी स्पीड बढ़ती जा रही है, ठीक है। जैसे ही इस डिस्क में घुसा क्या होगा, फिर से फिर ये सेमी सर्कल में घूमेगा बड़े रेडियस के, ऐसे ऐसे घूमेगा, फिर से ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, और कितना टाइम लगेगा इसे, फिर से pi M upon Q B time लगेगा, फिर से pi M upon Q B time लगेगा, और इतने टाइम बाद फिर से ये अपनी पोलैरिटी जो है चेंज कर लेगा, इधर प्लस इधर माइनस, इलेक्ट्रिक फील्ड फिर इधर आएगी, और फिर क्या होगा दोबारा से, फिर से ये अपनी स्पीड और बढ़ाएगा, ठीक है, और बढ़ा देगा स्पीड, और बड़ा सर्कल कंप्लीट करेगा ये, ऐसे और बड़ा सेमी सर्कल कंप्लीट करेगा।
यहां पर आ जाएगा बाहर, बिल्कुल ठीक, यहां पे आ जाएगा बाहर। अब जैसे ही यहां पे बाहर आया, इतने ही टाइम बाद आएगा, फिर से पोलैरिटी चेंज होगी, फिर से जो है अपनी पोलैरिटी जो है वो क्या हो जाएगी भाई, चेंज हो जाएगी। यहां पे माइनस, यहां पे प्लस, इलेक्ट्रिक फील्ड फिर से इधर आ जाएगी, पार्टिकल की स्पीड और भयंकर तेजी से बढ़ेगी। और जैसे ही ये सर्कल कंप्लीट करने वाला होगा, यहां पर देखो बिल्कुल आउटर साइड पे आ चुका है, बाहर आ चुका है बिल्कुल ये, तो ये सीधा एग्जिट कर जाएगा, सीधा एग्जिट कर जाएगा। तो ये मोशन कैसा हो रहा है ये समझ में आया आपको, ठीक है। ये जो बैटरी है बार बार स्विच कितने टाइम बाद कर रही है ये भी समझ में आया क्या, ठीक है। तो हमने अभी तक क्या समझा इसमें, हमने ये समझा कि ये चार्ज पार्टिकल जो है ये इस तरफ गया क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है, पार्टिकल भागा इस तरफ, एक्सेलरेट हुआ इस तरफ, स्पीड बढ़ी इस तरफ और डिस्क में घुस गया। जैसे ही डिस्क में घुसा electric field zero, magnetic field इसको क्योंकि स्पीड अभी हल्की सी बढ़ी है तो इसको छोटा सर्कल घुमाएगी, है ना भाई, छोटा सर्कल घुमाएगी। रेडियस क्या होता है, M B by Q B, तो बहुत ही कम स्पीड है यहां पर, तो यहां पे छोटा सर्कल घुमाएगी ऐसे। कितना टाइम लगेगा लेकिन इसको सर्कल घूमने में, पाई एम अपॉन क्यू बी। उतने टाइम बाद ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये पोलैरिटीज जो है ये स्विच हो जाएंगी, ठीक है। फिर ये इधर तेज भागेगा खटाक से, ठीक है, और स्पीड बढ़ेगी और बड़ा सर्कल कंप्लीट करेगा ये, और बड़ा सर्कल कंप्लीट करेगा। कितने टाइम बाद, पाई एम अपॉन क्यू बी बाद फिर बाहर निकल जाएगा, फिर पोलैरिटी स्विच, फिर से ये इधर भागेगा, तो ऐसा चलता रहेगा, खट फट खट फट खट फट, बहुत तेज स्पीड चलती आएगी और फिर ये बाद में बाहर निकल जाएगा। तो ऐसे करते करते हमने इसकी फटाक से स्पीड बढ़ाई, फिर ये उसी स्पीड से घूमा, फिर खटाक से स्पीड बढ़ाई, फिर ये उसी स्पीड से घूमा, फिर और खटाक से स्पीड बढ़ाई, फिर स्पीड से घूमा, फिर और खटाक से स्पीड बढ़ाई, जुप जुप जुप, ठीक है ना। तो ऐसा हो रहा है यहां पे कि यहां पे बहुत तेज स्पीड बढ़ी, जुप जुप खटाक घूमा सर्कल में, फटाक से स्पीड बढ़ी, फिर खटाक से स्पीड बढ़ी, फिर फटाक से स्पीड बढ़ी। तो स्पीड इस रीजन में बढ़ रही है जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड है। स्पीड जो है वो बीच वाले रीजन में बढ़ रही है जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड है, क्योंकि डिस्क के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड स्पीड बढ़ा नहीं सकती, तो खाली इलेक्ट्रिक फील्ड ही स्पीड बढ़ा सकती है। और इलेक्ट्रिक फील्ड खाली किस रीजन में है, बीच वाले रीजन में है। तो जब भी पार्टिकल बीच वाले रीजन में आएगा हमें इलेक्ट्रिक फील्ड को स्विच करना पड़ेगा, कभी इधर कभी इधर, ताकि वो चार्ज की जाती हुई डायरेक्शन में उसको धक्का लगाए और उसकी स्पीड बढ़ाए। क्लियर हो गई बात ये, ठीक है। तो ये सब चीजें हमारे पास हो रही हैं। Okay, so this will continue to repeat, है ना, ये होता रहेगा लगातार जब तक ये बाहर ना आ जाए एग्जिट गेट से। ओके, तो इसको नोट कर लो फटाफट सबके सब, ठीक है। हम बढ़ते हैं आगे।
तो देखो भाई अब आ गया ये, ओके। तो अब हमने ये देख लिया कि भैया चार्ज पार्टिकल जो है वो जब तक इस वाले रीजन में है, खाली वाले रीजन में है, तब तक इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ, कभी इस तरफ, कभी इस तरफ, कभी इस तरफ आती रहेगी, है ना। ये स्विच करता रहेगा, पॉजिटिव नेगेटिव स्विच करते रहेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड स्विच करती रहेगी, ऐसे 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 ऐसे, कभी इस तरफ, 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 कभी इस तरफ। और ये चार्ज पार्टिकल है ये एक्सेलरेट करता जाएगा इस रीजन में, स्पीड बढ़ती जाएगी, स्पीड बढ़ती जाएगी तो रेडियस भी बढ़ता जाएगा, तो ये बड़े बड़े सेमी सर्कल बनाएगा, ठीक है ना। लेकिन हर सेमी सर्कल के लिए टाइम सेम लगेगा, ये चीज हम समझ चुके हैं, ठीक है। और बाद में ये एग्जिट गेट पे आ जाएगा, ओके। तो यहां पे हम लिख देते हैं कि क्या क्या हम सीखे यहां पर, क्या क्या हम सीखे यहां पर। हम यहां पे सीखे कि कंक्लूजन क्या है, हम यहां पे भैया क्या क्या सीखे। अब यहां पे ये सीखे कि after time of, after time interval of pi m upon Q B, इतने टाइम के बाद, हर इतने टाइम के बाद, इतने टाइम के बाद, ठीक है, ये जो टाइम है इस टाइम के बाद बैटरी को अपने ये जो पॉजिटिव नेगेटिव हैं ये स्विच करने हैं, ठीक है ना, क्योंकि इतने टाइम के बाद ये जो पार्टिकल है ये डिस्क से बाहर निकल आएगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड को हमें बदलना पड़ेगा ताकि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में जाए चार्ज पार्टिकल, उस पर उतनी ही डायरेक्शन में फोर्स लगे, और बहुत तेज फोर्स लग रही है, बहुत तेज एक्सेलरेट होगा, ओके। तो after time interval of pi m upon Q B battery, या फिर मैं बोलूं oscillator, has to switch its polarities, has to switch its polarity, ताकि क्या हो, so that direction of electric field, जो डायरेक्शन है इलेक्ट्रिक फील्ड की, जो डायरेक्शन है इलेक्ट्रिक फील्ड की वो चेंज हो जाए, so that direction of electric field changes in direction of velocity of particle, okay, ये है। तो जिस डायरेक्शन में पार्टिकल बाहर निकलेगा उस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड आनी चाहिए, तो इसलिए ये बार बार स्विच करेगा, ठीक है, इतने टाइम बाद। तो when particle comes out of disc, या फिर मैं बोलूं डीज, ठीक है, after time interval of pi m upon Q B, after time interval of pi m upon Q B, electric field exert, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है भाई क्या करेगी वो, एग्जर्ट करेगी फोर्स को। कौन सी force? F is equal to Q E, to accelerate particle every time, हर बार पार्टिकल को एक्सेलरेट करेगी to increase its speed even more, to increase its speed even more. बिल्कुल ठीक। तो पार्टिकल की स्पीड बढ़ती चली जाएगी। देयरफॉर, देयरफॉर व्हेन पार्टिकल, जब पार्टिकल डिस्क में एंटर करेगा, when particle enters disc, magnetic field की वजह से, due to magnetic force particle perform circular motion, particle perform circular motion, ठीक है ना। जब भी पार्टिकल डिस्क को एंटर करेगा Magnetic Force की वजह से पार्टिकल सर्कुलर मोशन करेगा, ठीक है, पार्टिकल जो है वो सर्कुलर मोशन करेगा। तो उस सर्कुलर मोशन का फिर रेडियस क्या होगा भाई, उस सर्कुलर मोशन का रेडियस क्या होगा जल्दी से बताओ, क्या होगा उस सर्कुलर मोशन का रेडियस? उस सर्कुलर मोशन का जो रेडियस होगा है ना, वो M B by Q B होगा। तो जैसे जैसे वी बढ़ रहा है ये रेडियस भी बढ़ेगा सर्कुलर मोशन का, ठीक है। ये जो रेडियस है जैसे जैसे वी बढ़ रहा है सर्कुलर मोशन का ये रेडियस भी बढ़ता चले जाएगा, ठीक है ना। तो देखो रेडियस बढ़ता जा रहा है, देखो रेडियस बढ़ता जा रहा है, देखो तो ये रेडियस बढ़ता चले जाएगा। And when, when radius of semi circle becomes semi circle, हाँ जी, तो radius of semi circle becomes equal to radius of D's, radius of D's, ठीक है, कौन से डीज, कौन से डीज, ये जो D one and D two है, radius of D's D one and D two that is capital R, है ना भाई। तो कैपिटल आर मान लेते हैं इन डिस्क का जो इन ये जो ये, ये, ये जो डीज हैं इनका जो रेडियस है वो आर मान लेते हैं, कैपिटल आर, ठीक है, यहां पे हम लिख ही देते हैं। तो जब इन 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 सेमी सर्कल का, ये जो सेमी सर्कल है ये बढ़ता जा रहा है इनका रेडियस, जैसे जैसे ये रेडियस बढ़ के किसके बराबर हो जाएगा, आर के बराबर हो जाएगा। जैसे जैसे ये रेडियस बढ़ के आर के बराबर हो जाएगा, it will exit, okay, of the cyclotron, ठीक है ना। सो जैसे ही आर के बराबर हुआ, charge will exit the cyclotron, charge particle will exit the cyclotron. ये हमने अभी तक सीख लिया अच्छे से। तो नाउ मैथमेटिक्स में अगर हम आए तो रेडियस लास्ट में जाके, एट लास्ट, बिल्कुल लास्ट में जाके चार्ज पार्टिकल का जो रेडियस है वो डीज D one and D two के रेडियस के बराबर हो गया, है ना। तो at last, now at last, बिल्कुल लास्ट में जो रेडियस हो जाएगा वो M V by Q B हो जाएगा, है ना। तो ये फाइनल वेलोसिटी आ जाएगी चार्ज पार्टिकल की। फाइनल वेलोसिटी कितनी आएगी चार्ज पार्टिकल की, radius into Q B upon M, simple सी बात है। ये वेलोसिटी आ जाएगी चार्ज पार्टिकल की, final velocity of charge particle, final velocity of charge particle, ये फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी चार्ज पार्टिकल की, है ना। तो यहां से हम बोल सकते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी आई चार्ज पार्टिकल की, जो काइनेटिक एनर्जी आई वो कितनी आएगी, हाफ मास वी फाइनल का स्क्वायर, तो half into mass V final कितना है, R square Q square V square upon mass square, ये चीज कट जाएगी, ये हमारी फाइनल काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी चार्ज पार्टिकल की जो इससे बाहर निकलेगा, ठीक है ना। तो ये मैथमेटिक है, इस पे क्वेश्चंस आएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चंस आएंगे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये चीज, ये चीज जो कि बहुत सिंपल है, ये फॉर्मूला लगाओ R is equal to M V by Q B. बाहर कब निकलेगा चार्ज पार्टिकल cyclotron के, जब उसके सर्कल का रेडियस डिस्क के रेडियस के बराबर हो जाएगा, तो रेडियस जो होता है वो M V by Q B होता है, तो उससे वी आ जाएगा और वी से फिर काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी, है ना भाई। तो ये बहुत सिंपल है, ये बहुत सिंपल है, ठीक है। थ्योरी में वर्किंग में ज्यादा टाइम लगा, पर ये बहुत सिंपल है, देखो, ठीक है। अब फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, याद है शुरुआत में हमने बताया था फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेटर, ये हमें अब निकालना है। तो चलो भाई फिर फ्रीक्वेंसी निकालते हैं ऑसिलेटर की, ठीक है। अब हम निकालते हैं फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर की, जो फ्रीक्वेंसी है वो कितनी होगी। चलो तो देखो भाई यहां पे है, हम फ्रीक्वेंसी निकालने वाले हैं ऑफ ऑसिलेटर।
तो फ्रीक्वेंसी कितना होगा ऑसिलेटर का, मतलब ये कितने टाइम बाद ऐसे ऐसे स्विच मार रहा है बार बार, तो पॉजिटिव नेगेटिव बदल रहा है बार बार, तो ये कितना स्विच मार रहा है, कितनी बार स्विच मार रहा है एक सेकंड के अंदर, हमें वो निकालना है, फ्रीक्वेंसी निकालनी है ऑसिलेटर की, ठीक है। तो देखो भाई यहां पे ध्यान से, ध्यान से देखना, ये ऑसिलेटर जो है ये हमारा डी है एक, ये दूसरा डी है, इसको हमने ऑसिलेटर से जोड़ दिया। ये पॉजिटिव था, ये नेगेटिव था, बिल्कुल ठीक, ये पॉजिटिव था और ये नेगेटिव था। तो यहां से इसने ये स्विच किया, यहां से इसने स्विच किया ऑसिलेटर ने, ये पॉजिटिव किया और ये नेगेटिव किया, इसने पॉजिटिव नेगेटिव को ऐसे स्विच किया ताकि इलेक्ट्रिक फील्ड पहले ऐसे थी, बाद में ऐसे हो जाए, ठीक है ना। कितने टाइम बाद किया था ये, ये कितने टाइम बाद किया था, है ना। तो oscillator switch polarity, switch polarity after time of pi m upon QB, बिल्कुल ठीक। तो क्या अब ये फिर रिपीट करेगा? नहीं, अभी इसने रिपीट नहीं किया, अब ये रिपीट करने के लिए दोबारा से कुछ टाइम लेगा, ठीक है ना। अब देखो जरा नेक्स्ट, अब हम इसको यहां बना रहे हैं, तो ये हमारा डी हो गया, ये हमारा डी हो गया, ये ऑसिलेटर हो गया। ऑसिलेटर अभी यहां पे पॉजिटिव दिया हुआ है, यहां पे नेगेटिव दिया हुआ है, फिर से ये स्विच करेगा, यहां पे पॉजिटिव, यहां पे नेगेटिव, ठीक है। आफ्टर कितने टाइम बाद? After pi m upon Q B time बाद, बिल्कुल ठीक, इतने टाइम बाद ये फिर स्विच मारेगा। तो पॉजिटिव से ने, पॉजिटिव नेगेटिव था, इसने स्विच मारा, फिर इसने स्विच मारा, तो टोटल टाइम अब ये जैसे पहले था वापस अपनी कंडीशन में दोबारा आ चुका है, जैसे ये पहले था वापस उसी कंडीशन में आ चुका है। अब ये फिर रिपीट करेगा अपने प्रोसेस को, ओके। तो ऑसिलेटर रिपीट्स इट्स साइकिल, जो ऑसिलेटर है रिपीट्स इट्स साइकिल, ये जो ऑसिलेटर है यानी कि बैटरी जो है रिपीट्स, ये रिपीट कर रहा है इट्स साइकिल। पॉजिटिव नेगेटिव था पहले, बाद में भी फिर पॉजिटिव नेगेटिव आ चुका है। अब ये दोबारा से इस इसमें स्विच करेगा और फिर इतने टाइम बाद दोबारा स्विच करेगा और फिर रिपीट करेगा। तो ये रिपीट कर रहा है pi m upon Q B plus pi m upon Q B time बाद, इन दोनों का एडिशन कर दो, है ना। पहले पॉजिटिव नेगेटिव था, इसने pi m upon Q B के बाद स्विच मारा ऐसे, और फिर स्विच मारा और फिर से अपनी इनिशियल स्टेट में आ गया, देखो, ठीक है ना। कितने टाइम बाद? इतने टाइम बाद, इन दोनों के एडिशन के बराबर। तो oscillator repeats its cycle after Time of two pi m upon Q B, इतने टाइम बाद ये रिपीट मार रहा है। तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी ऑसिलेटर की? Frequency of oscillator F O, one upon time period होता है फ्रीक्वेंसी, तो ये कितना आ जाएगा? Q B upon two pi m. अब बहुत सिंपल है, अरे बहुत सिंपल है, ठीक है। तो ये हमारा फ्रीक्वेंसी आ गया ऑसिलेटर का। ओके, अब हमें पढ़ना है इस cyclotron का लिमिटेशन। अभी हमने वर्किंग सीखा, डेफिनेशन सीख ली, अब हमें सीखना है कि हम इसको कहां कहां यूज नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना, कहां कहां यूज नहीं कर पाएंगे, क्या क्या लिमिटेशंस हैं इसकी, ठीक है भाई। तो वो ध्यान से देखो। अब हम पढ़ने वाले हैं limitations of cyclotron, limitation of cyclotron, limitations of cyclotron. तो देखो बहुत सिंपल बात है, ध्यान से सुनो और सोचो भी। इलेक्ट्रिक फील्ड चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट कर रही है क्योंकि उस पर चार्ज है क्यूई। मैग्नेटिक फील्ड उसी को डिस्क के अंदर घुमा रही है फोर्स लगा के क्यू वी क्रॉस बी, क्योंकि उस पर चार्ज है। अगर चार्ज ही ना हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड ना उस पर फोर्स लगा पाएगी, ना मैग्नेटिक फील्ड फोर्स लगा पाएगी, बिल्कुल ठीक। तो यहां पे हम क्या बोलेंगे, लिमिटेशन क्या है कि ये इट कैन नॉट एक्सेलरेट, ये एक्सेलरेट नहीं कर सकता कौन से पार्टिकल्स को जिनका चार्ज नहीं है। It can not accelerate neutral particles. अरे ऐसा कौन सा पार्टिकल है जिस पे कोई चार्ज नहीं होता? लाइक न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन जैसे पार्टिकल को ये एक्सेलरेट नहीं कर सकता क्योंकि इस पे कोई चार्ज ही नहीं है। तो ना ही इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स लगा के एक्सेलरेट कर पाएगी, ना ही मैग्नेटिक फील्ड फोर्स लगा के इसको घुमा पाएगी। बहुत सिंपल है, ठीक है, ये भी हमारा हो गया। दूसरा, it can not accelerate light particles. Light particles, sir ये लाइट पार्टिकल का क्या है? ये क्या वो पार्टिकल है जो चमकते हैं? नहीं भाई, इस लाइट पार्टिकल्स का मतलब क्या है, ये बहुत हल्के हैं, ठीक है, हल्के हैं, हल्के पार्टिकल्स। इनका मास बहुत छोटा है, मतलब मास जो है वो बहुत ही स्मॉल है, ठीक है, लाइक इलेक्ट्रॉन्स।
like electrons. क्यों सर, क्यों ये इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेलरेट क्यों नहीं कर पाएंगे? हम इलेक्ट्रॉन्स के लिए हम यूज क्यों नहीं कर सकते cyclotron को? तो देखो भाई, ऐसा है, रेडियस जो होता है, देखो ऐसा है, if velocity of electron increases, ठीक है, चलो ऐसा समझो, फोर्स कितना लगेगा इन cyclotron, इन cyclotron फोर्स कितना लगेगा ऑन इलेक्ट्रॉन, जल्दी बताओ। वो लगेगा क्यू ई, मतलब ई ई लगेगा, ई ई। तो एक्सेलरेशन कितना होगा इलेक्ट्रॉन का? E E upon mass of electron, बिल्कुल ठीक। ये जो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये वेरी वेरी स्मॉल है, अब बहुत छोटा होता है इसका मास, तो एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा हो जाएगी, तो वेलोसिटी जो है वेरी वेरी हाई हो जाएगी, comparable to, comparable to three into ten to the power eight. जो लाइट की स्पीड होती है उसके ऑलमोस्ट कंपेरेबल हो जाएगी। ओके, अब आइंस्टाइन ने बोला था कि जब हम किसी भी पार्टिकल को लाइट की स्पीड के आसपास फेंकते हैं, बहुत चलाते हैं, ठीक है ना, ये जो पार्टिकल है इलेक्ट्रॉन, इसकी जो स्पीड है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, लाइट की जो स्पीड होती है ना उसके आसपास हो जाएगा। तो अकॉर्डिंग टू, तो यहीं से हम देखेंगे, अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन, हमारे जो माननीय आइंस्टाइन थे साइंटिस्ट भैया, ठीक है, तो हमारे जो आइंस्टाइन थे भाई, उन्होंने बोला था कि if speed is comparable to speed of light, ये स्पीड है ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये स्पीड किसकी है? ऑफ इलेक्ट्रॉन, सी किसका है? Speed of light. अगर ऐसा होता है तो mass will increase, mass will increase, तो मास जो है इलेक्ट्रॉन का वो बढ़ जाएगा, मास जो है इलेक्ट्रॉन का वो बढ़ जाएगा। अगर मास बढ़ गया तो जो फ्रीक्वेंसी है, जो टाइम है ऑफ सेमी सर्कल, है ना, पार्टिकल जो सेमी सर्कल है कर रहा है, वो जो टाइम है उसका सेमी सर्कल का, वो पाई एम अपॉन क्यू भी है। तो ये एम बढ़ता चले जाएगा तो ये टाइम भी बढ़ता चले जाएगा।
बिल्कुल ठीक। ये मास बढ़ता चले जाएगा, ये टाइम बढ़ता चले जाएगा, तो पार्टिकल जो है वो सर्कल कंप्लीट करने में अब ज्यादा टाइम लगाएगा, हर सर, सेमी सर्कल कंप्लीट करने में और ज्यादा टाइम लगाएगा, इसकी और स्पीड बढ़ेगी और मास बढ़ेगा, तो सेमी सर्कल को कंप्लीट करने में ये और ज्यादा टाइम लगाएगा। लेकिन बैटरी तो अपने हिसाब से स्विच मार रही है, बैटरी तो अपने हिसाब से स्विच मार रही है, उसको थोड़ी ना फर्क पड़ रहा है कि तुम कितनी देर में घूम के आ रहे हो, बैटरी तो स्विच मारे जा रही है। तो यहां पे ना सिंक्रोनाइजेशन बिगड़ जाएगा, ठीक है ना। हो क्या रहा था कि जो चार्ज पार्टिकल है वो उसने जब अपनी स्पीड को, मतलब उसने जब सेमी सर्कल कंप्लीट किया तो बैटरी ने स्विच मारा, तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ एक्सेलरेट हुआ, फिर उसने सेमी सर्कल के साथ कंप्लीट किया अपना, फिर बैटरी ने स्विच मारा, फिर बाहर आया, फिर अपनी स्पीड बढ़ाई, फिर सेमी सर्कल उसने कंप्लीट किया, फिर बैटरी ने स्विच मारा। तो सेमी सर्कल का जो कंप्लीशन है और बैटरी का जो स्विच है वो सेम टाइम पे होना चाहिए, सिंक्रोनाइज्ड होना चाहिए। यहां पे क्या है, टाइम बिगड़ जाएगा, ठीक है ना। तो बस इतना याद रखो कि अगर हम इलेक्ट्रॉन यूज करते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन जैसा हल्का पार्टिकल, पॉजिट्रॉन ले लो, पॉजिट्रॉन यूज करते हैं, बहुत हल्के हल्के पार्टिकल अगर हम यूज करते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, वो मास इतना छोटा है कि एक्सेलरेट बहुत भयंकर होगा, स्पीड बहुत भयंकर बढ़ेगी, लाइट के आसपास पहुंच जाएगी स्पीड। तो आइंस्टाइन ने कहा था मास भी बढ़ जाएगा। अब उसका मास इतना ज्यादा बढ़ता चले जाएगा लगातार कि उसका जो टाइम है सेमी सर्कल कंप्लीट करने का, यानी कि पाई एम अपॉन क्यू भी, वो भी चेंज होता रहेगा, पर बैटरी का जो ऑसिलेशन वाला जो स्पीड है, स्विचिंग का जो फ्रीक्वेंसी है, वो सेम रहेगा। तो ये आउट ऑफ स्टेप हो जाएगा, आउट ऑफ सिंक्रोनाइजेशन हो जाएगा। ओके, तो यहां से हम क्या बोलेंगे सीधा सीधा कि electron falls out of step, ऐसे बोलना है इसको, ठीक है ना। तो बस यही बोलना है कि it will fall out of step with oscillator, ठीक है, विद ऑसिलेटर, ऐसे लिख के आना है, विद ऑसिलेटर। तो ये आउट ऑफ स्टेप हो जाएगा ऑसिलेटर के, बिल्कुल ठीक। ऑसिलेटर हर तीन सेकंड में ऐसे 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 कर रहा है, तो पहले ये तीन सेकंड में सेमी सर्कल कंप्लीट किया, ऑसिलेटर भी स्विच किया, ये एक्सेलरेट किया, और अब ये पांच सेकंड में कंप्लीट कर रहा है क्योंकि मास बढ़ गया तो टाइम ज्यादा लगेगा, लेकिन ऑसिलेटर ने स्विच मार दिया इतने देर में, ये अंदर ही था, ऑसिलेटर ने स्विच मार चुका है, ठीक है ना। तो ये और एक्सेलरेट नहीं कर पाएगा फिर बाद में, तो ये आउट ऑफ स्टेप आ जाएगा, तो इसको हम ढंग से एक्सेलरेट नहीं कर पाते, ठीक है ना। तो बस यही है हमारा लिमिटेशंस। ओके, तो ये cyclotron है, पांच मार्क का आएगा, इसको बहुत अच्छे से लिख के आइएगा, ठीक है, पूरे पांच मार्क मिलेंगे बोर्ड्स में। jee mains में और एडवांस में भी ज्यादा क्वेश्चन इसके आए हैं ही नहीं, ठीक है, पर फिर भी बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, सिलेबस में है, कभी भी इसका क्वेश्चन आ सकता है। ओके, चलो तो अब हम आगे बढ़ते हैं नए टॉपिक की तरफ, which is magnetic force on current carrying wire.
Current carrying wire पे Magnetic Force कितनी लगेगी हमें वो देखना है। सर मैग्नेटिक जो वायर करंट कैरी करती है उस पे Magnetic Force क्यों लगती है, है ना? सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आता है। तो भाई देखो जरा, एक कंडक्टिंग वायर है जिसमें करंट है आई, ध्यान से पढ़ो इसको, कंडक्टिंग वायर है जिसमें करंट है आई, दिख रहा है भाई सबको? ये ये करंट जो है यहां पर जा रहा है आई, I current, ठीक है भाई, ऐसे I current जा रहा है। अब यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है बाहर की तरफ, दिख रहा है भाई ये बाहर की तरफ है, तो ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है बाहर की तरफ, बिल्कुल ठीक। यहां लिख देते हैं हम कि ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, ओके ठीक है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। बी लेंथ भी दे रखा है एल, ये लेंथ हमें दे रखा है एल, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हमें दे रखा है ए, बिल्कुल ठीक। चलो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी दे रखा है। The free electrons in the wire are moving with drift velocity. Obviously जब करंट है इस तरफ तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ये जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे ये इस तरफ ड्रिफ्ट वेलोसिटी से मूव कर रहे होंगे, बिल्कुल ठीक, ये इस तरफ ड्रिफ्ट वेलोसिटी से जो है मूव कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये हमारा हो गया इलेक्ट्रॉन और ये इस तरफ मूव कर रहा है ड्रिफ्ट वेलोसिटी से क्योंकि करंट इस तरफ है, ठीक है, क्योंकि करंट जो है वो इस तरफ है। अब भैया करंट का मतलब क्या है? अगर करंट फ्लो कर रहा है तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं, क्योंकि करंट होता ही फ्लो ऑफ चार्ज है, और अगर चार्ज फ्लो कर रहे हैं तो ऑब्वियसली वो अपनी ड्रिफ्ट वेलोसिटी से कर रहे होंगे, ठीक है ना, तो कुछ ड्रिफ्ट वेलोसिटी होगी उनकी। तो चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में किसी वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं तो उन पे फोर्स नहीं लगेगी क्या? बिल्कुल लगेगी। तो पहले हम ये सीखते हैं भैया फोर्स कितनी लगेगी ऑन वन इलेक्ट्रॉन। एक इलेक्ट्रॉन पे फोर्स कितनी लगेगी? सर फोर्स का फॉर्मूला होता है Q V cross B। Force का फॉर्मूला क्या होता है भाई? वो होता है Q V cross B, बिल्कुल ठीक। तो एक इलेक्ट्रॉन पे सर कितनी फोर्स लगी? Q की जगह हम डाल देंगे माइनस ई, वेलोसिटी की जगह डालेंगे ड्रिफ्ट वेलोसिटी, और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है बाहर से जो हमने दी गई है, ठीक है, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, याद रखना ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, ये हो गया। तो ये हमारा जो बी है ये एक्सटर्नल है, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, ओके, हाँ जी, चलो ये हो गया। तो ये हो गया फोर्स ऑन वन इलेक्ट्रॉन, ये तो एक इलेक्ट्रॉन पे फोर्स है। अरे इसमें तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स होंगे, कंडक्टर में तो इलेक्ट्रॉन्स की भरमार होती है, है ना, बहुत ज्यादा भरमार होती है, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो अगर कंडक्टर के अंदर बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स है तो हर इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लग रही होगी, ठीक है ना। तो कितनी फोर्स लगी पूरी आर्मी पर, ठीक है, force on all free electrons, all free electrons. अब भैया नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स निकालने पड़ेंगे, कितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं यहां पे, ठीक है। तो यहां पे हम निकालते हैं भैया number of free electrons, number of free electrons, कितने सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं पहले वो निकालते हैं। तो देखो भैया ऐसा है, हम नंबर डेंसिटी को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करेंगे। सर ये एन इंटू वॉल्यूम क्या लिख दिया सर, हमें नहीं समझ में आया एकदम, आपने लिख दिया है ना। ये एन है क्या, याद करो पिछले चैप्टर में हमने एन बताया था, number of electrons in unit volume, ठीक है। तो ये एन क्या है हमारा यहाँ पे, ये जो एन है ये क्या है, ये है इलेक्ट्रॉन्स का नंबर, कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं free electrons in unit volume, ठीक है, कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं फ्री वाले इन यूनिट वॉल्यूम, उसको हमें वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर देना है कंडक्टर के। तो एन इंटू वॉल्यूम जो कि ए इंटू एल है, खत्म काम, area of cross section into length, ये कंडक्टर का वॉल्यूम हो गया। उसको एन से मल्टीप्लाई कर दोगे डेंसिटी से तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, बिल्कुल ठीक। तो ये आ गया है हमारा। अब हम क्या करते हैं, तो फोर्स ऑन वन इलेक्ट्रॉन, तो ये हमारी टोटल फोर्स अब हम निकालेंगे, टोटल फोर्स। तो number of electrons, number of कौन से इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, हम फ्री इलेक्ट्रॉन्स की ही बात करते हैं हमेशा वैसे तो। तो number of free electrons into force on one electron. तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं भाई, एन ए एल, ओके। और जो फोर्स लगा भाई वो कितना लगा, फोर्स लगा इतना, बिल्कुल ठीक, यही तो फोर्स लगा। तो फोर्स हम यहां पे लिख देंगे minus E V D vector cross B vector. अरे बिल्कुल ठीक। अब इसको आगे कैसे सॉल्व करें, इसको आगे सॉल्व करके देखना है हमें, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे भाई, देखो बहुत सिंपल है, कैसे सॉल्व करेंगे इसको, ऐसे सॉल्व करो, एन है, ये जो ई है ये हमने बाहर ले लिया है, ठीक है, ये जो ए है, ये जो ए है ये हमने बाहर ले लिया, वी डी वेक्टर नहीं, हमने उसका मैग्नीट्यूड बाहर लिया है, तो N E A V D बन गया है। ये जो एल है, ये जो एल है, इसको हम ले लेते हैं इस डायरेक्शन में। एल को अब हम एक वेक्टर बनाना जा रहे हैं, एल को हम एक वेक्टर बना देंगे जो कि करंट की डायरेक्शन में होगा, ठीक है। एल को हम अब एक वेक्टर बना देंगे जो कि करंट की डायरेक्शन में होगा, ठीक है। तो ये जो एल है, ये जो माइनस है और ये जो वेक्टर है, इनको मिला के हम यहां पे लिखेंगे एल वेक्टर क्रॉस बी, ऐसे लिख देंगे हम, बिल्कुल ठीक। ये हो गया हमारा। ये जो माइनस ई हमने लिखा है ये चार्ज का है, ठीक है ना, ये चार्ज है। चलो एक काम करते हैं और अच्छे से समझते हैं। हाँ जी, तो यहाँ पे माइनस ई ही लिखे रहने दो, ये चीज, ये चीज ऐसे ही लिखे। ये तो, ये तो चार्ज हो गया पर यूनिट टाइम। इस एल को हम यहाँ पे एक वेक्टर बना दो, क्रॉस बी वेक्टर, ठीक है ना, ये चीज हो गई ऐसे। ये हमें बता रहा है कि नेगेटिव चार्ज कितना फ्लो करके गया ना, तो चार्ज का वैल्यू तो हमारा आई होता है, बिल्कुल ठीक। तो यहां से हमारा जो एफ टोटल है, यहां से जो हमारा एफ टोटल आया, एफ टोटल का मतलब सारे इलेक्ट्रॉन्स पर जो कि current carrying wire में है, वो एफ टोटल कितना आया वो हमें देखना है। ये जो एफ टोटल है is basically force on current carrying wire, current carrying wire. और ये कितना आया भाई फॉर्मूला इसका, I L vector cross B vector, बिल्कुल ठीक। एन ई ए वी डी जो होता है वो तो करंट होता है, है ना। जो हमारा आई आया था, हमारा जो N E A V D आया था उसको हमने आई ले लिया है, ठीक है। ये जो एल वेक्टर है ये क्या है, vector in direction of current, बिल्कुल ठीक। ये वेक्टर है जो इन डायरेक्शन ऑफ करंट है, और इसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो हो जाएगा हमारा length of conductor, length of conductor. तो ये जो हमने वीडी को हमने वेक्टर हटा दिया और एल को वेक्टर बना दिया, ठीक है ना, ताकि एक वेक्टर फॉर्म ही बन जाए। तो एल वी क्रॉस बी हमारा ये आ गया था, ठीक है ना, V cross B, L cross B, बिल्कुल ठीक। तो एल क्रॉस बी आ जाएगा हमारा I L cross B, ये चीज I L cross B, ये हमारा जो होगा, ये हमारा फोर्स होगा current carrying wire पर, बिल्कुल ठीक। ये वेक्टर बना देते हैं आप ऐसे, बिल्कुल इस तरीके से आएगा। एक चीज और याद रखनी है, क्या याद रखनी है इसमें, कि ये जो बी है, B is the, it is the external magnetic field. भाई ये याद रखना, ये बच्चे भूल जाते हैं कि ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है। ये क्या है? ये एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। ये बाहर मैग्नेटिक फील्ड है, बाहर से जो आ रही है, जिसमें हमने current carrying wire को रख दिया। ये current carrying wire की मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, ओके। तो it is the external magnetic field, not the magnetic field of wire. ये चीज याद रखना सबके सब, ये वायर की बनाई हुई मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, ये किसी और की मैग्नेटिक फील्ड है जिसमें हमने वायर को रख दिया है, ठीक है। तो इसमें बच्चे थोड़ा बहुत गड़बड़ कर देते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। ये नोट है, ये याद रखिएगा सबके सब। क्लियर हो गई बात ये? तो अब हमें समझ में आ गया भैया यहां पर, ठीक है। टू रिमेंबर, हमें बेसिकली बस क्या याद रखना है, हमें ये याद रखना है कि अगर हमारी एक स्ट्रेट current carrying wire है, कैसी वायर है? स्ट्रेट current carrying wire, बिल्कुल ठीक, जिसमें करंट जा रहा है आई, लेंथ है एल, और मैग्नेटिक फील्ड मान लो अब अंदर मान लेते हैं, तो इस पे जो फोर्स लगेगी वो कितनी लगेगी? Current L cross B, simple. ये हमें याद रखना है, बिल्कुल ठीक। स्ट्रेट वायर पे हमने निकाला है, और ये हमारा हो गया पॉइंट नंबर वन। पॉइंट नंबर टू ये है कि अगर कोई आड़ी टेढ़ी वायर है, ऐसे आड़ी टेढ़ी वायर है आई, अब अगर हमें इस पे फोर्स निकालना है, मैग्नेटिक फील्ड किस तरफ है भाई? बाहर की तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड है बाहर की तरफ। ये स्ट्रेट वायर नहीं है, ये कोई भी ऐसे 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 वायर है जिसमें करंट जा रही है, और हमें इसमें फोर्स निकालना है इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, तो वो फोर्स हम कैसे निकालेंगे? सीधा लेंथ को मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, हम एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे, छुटकू सा पार्ट, ठीक है, ऐसे छुटकू सा पार्ट ले लेंगे, छोटी सी लेंथ लेंगे, ठीक है, और हर छोटे छोटे लेंथ पे फोर्स निकालेंगे। तो यहां पे हम छोटका सा फोर्स निकाल सकते हैं इस छोटे से पार्ट पर, और वो छोटा सा फोर्स कितना होगा? I D L cross B, उसकी लेंथ क्रॉस बी। और फिर ऐसे छोटे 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 फोर्स निकालने के बाद हम इसको इंटीग्रेट करेंगे ताकि टोटल फोर्स आए, ताकि टोटल फोर्स आए, ठीक है ना। तो ऐसे छुटके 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 फोर्स निकालेंगे हम छोटे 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 लेंथ पर, और फिर उनको हम क्या करने वाले हैं, ऐड कर देंगे ताकि टोटल फोर्स आ जाए। बहुत सिंपल है, ठीक है। तो इस तरीके से हम इन दोनों केसेस में फोर्स निकालते हैं। जनरली आपको इसी पे ही क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, स्ट्रेट ही वायर दी जाएगी, पर अगर ऐसी टेढ़ी मेढ़ी वायर आ जाती है तो उसको शॉर्टकट से कैसे सॉल्व करना है वो बस हम आगे देखने ही वाले हैं। बिल्कुल ठीक, इंटीग्रेट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ओके, चलो भाई फिर आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं, केसेस लेते हैं हम, केसेस। ओके, तो केस देखो भैया, case number one, case number one, case देखो, case number one, magnetic field है इस तरफ, मैग्नेटिक फील्ड है भाई इस तरफ, ओके, मैग्नेटिक फील्ड है इस तरफ, और ये मैग्नेटिक फील्ड मैं ले रहा हूं यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, बिल्कुल ठीक, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड ले रहा हूं। और हमने current carrying wire जो है वो ऐसे रख दी, ए से बी, ठीक है, लेंथ है एल, तो ए बी की जो वैल्यू है, लेंथ जो है वो एल है, और करंट जा रहा है ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड भी ऐसे ही है, ठीक है, current carrying wire और मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल है, ठीक है। क्या है यहां पे, जो current carrying wire है, current carrying wire and magnetic field are parallel, parallel हैं, तो उनके बीच में जो एंगल होगा वो जीरो हो जाएगा। अरे बिल्कुल ठीक, अब उनके बीच में एंगल जीरो है तो फोर्स कितनी लगेगी, स्ट्रेट वायर है, है ना, फोर्स का वेक्टर क्या लिखेंगे, आई हो गया, एल हो गया, क्रॉस बी हो गया। तो इसी फोर्स का मैग्नेटिक मैग्नीट्यूड जो आएगा वो कितना आएगा, आई, लेंथ की वैल्यू, मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू, और उनके बीच में जो एंगल है उसका साइन। अब थीटा ही जीरो है तो साइन थीटा भी जीरो आ जाएगा, फोर्स जीरो आ जाएगी। बहुत सिंपल है, बहुत ज्यादा सिंपल है, ठीक है ना। अरे अगर करंट इस तरफ जा रहा है तो चार्ज पार्टिकल्स भी ऐसे ही जा रहे होंगे, मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल या एंटी पैरेलल, फोर्स तो जीरो ही लगेगी, बिल्कुल ठीक। तो उसको चार्ज से भी देख सकते हो, इस फॉर्मूले से भी देख सकते हो, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है ये बहुत ज्यादा, ठीक है। तो ये हो गया अपना केस नंबर वन। अब आते हैं केस नंबर टू पर, ठीक है। तो केस नंबर टू क्या है, केस नंबर टू भी बहुत सिंपल है कि ये क्या हो गया, ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड, ये भी हम यूनिफॉर्म ही ले रहे हैं, ये भी क्या ले रहे हैं भाई, ये भी यूनिफॉर्म ही ले रहे हैं। अब जो वायर है हमारी, वायर जो है वो इस तरफ है, ऐसे वायर ऐसी है, बिल्कुल ठीक, वायर है ऐसे, ये हो गया ए, ये हो गया बी, करंट जा रहा है ए से बी, ए से बी की जो लेंथ है वो एल है।
बिल्कुल ठीक। अब फोर्स निकालनी है इस पे भी, करंट आई है तो फोर्स का फॉर्मूला क्या है भाई? Magnetic Force जो लगती है वायर पे वो होती है आई एल क्रॉस बी, बिल्कुल ठीक। तो पहले हम निकालते हैं इसका मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड अगर हम निकालेंगे तो कितना आएगा? I L की वैल्यू, बी की वैल्यू और इनके बीच का एंगल, इनके बीच का एंगल। अरे एल किस तरफ है? जो लेंथ वेक्टर होता है वो तो करंट की डायरेक्शन में होता है ना भाई, लेंथ का जो वेक्टर होता है वो करंट की डायरेक्शन में होता है, तो एल का जो वेक्टर है वो एल वेक्टर इसी तरफ है, एल वेक्टर इस तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ है, ठीक है, एल इधर है, मैग्नेटिक फील्ड इधर है, उनके बीच में एंगल है 90। अरे उनके बीच में एंगल है 90 डिग्री, तो यहां पे थीटा को हम डालेंगे 90 डिग्री और ये आंसर कितना आ जाएगा इसका? 90, साइन 90 होता है 1, बिल्कुल ठीक। तो Magnetic Force कितनी आ जाएगी? I B L, I B L, I B L, ठीक है, इसको याद रख लो ऐसे, आई बी एल। सर कैसे याद रखें इसको आई बी एल को? बहुत सिंपल है, करंट की जो डायरेक्शन है वही एल वेक्टर की डायरेक्शन है। अगर ये दोनों परपेंडिकुलर हुए तो आई बी एल आ जाएगा, साइन 90 हो जाएगा, वो 1 हो जाएगा, ठीक है। तो Magnetic Force लगेगी आई बी एल। अब फोर्स तो लग गई, जीरो तो है नहीं, फोर्स की कुछ ना कुछ तो वैल्यू है, कितनी वैल्यू है? I B L. Sir direction भी बता दो, है ना भाई, तो डायरेक्शन भी देख लेते हैं। तो डायरेक्शन देखो भाई, डायरेक्शन कैसे निकालोगे? इसकी डायरेक्शन निकालनी है, बहुत सिंपल है सर, क्रॉस प्रोडक्ट हो रहा है। फोर्स को जब हमने निकाला तो वो क्रॉस प्रोडक्ट था एल क्रॉस बी का। जब आप ये चीज बोल रहे हो एल क्रॉस बी, पहले मुंह से निकल रहा है एल, बाद में निकल रहा है बी। एल है हमारा फर्स्ट वेक्टर और बी है हमारा सेकंड वेक्टर। क्रॉस प्रोडक्ट की डायरेक्शन निकालनी है तो इसकी डायरेक्शन में हम रखेंगे ऑल फिंगर्स, इसकी डायरेक्शन में रखेंगे हम पाम, और फोर्स हमें दे देगा डायरेक्शन ऑफ थंब। यही तो हमने पढ़ा है अभी तक, यही तो चीज पढ़ी है हमने, बिल्कुल ठीक। तो अब मेरे को बताओ जरा, सारी फिंगर्स किसकी डायरेक्शन में रखनी है? एल। एल किस तरफ है? ऊपर, ऊपर की तरफ है एल, ऐसे ऊपर की तरफ है एल, बिल्कुल ठीक, ऊपर की तरफ। तो सारी फिंगर्स को मैंने ऐसे ऊपर रख दिया। अब ये जो हथेली है ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में रखनी है, मैग्नेटिक फील्ड इधर है तो हथेली को मैं ऐसे घुमा दूंगा, ऐसे। हथेली जो है अब मेरी पाम जो है वो मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में है, फिंगर्स जो है वो ऊपर की तरफ है, और मेरा जो थंब आया वो इनटू दी प्लेन आया, ऐसे इनटू दी प्लेन, ठीक है, इनटू दी प्लेन आया, देखो थंब। तो इसका मतलब इस पे जो फोर्स लग रही है वो इनटू दी प्लेन लग रही है, ठीक है। तो यहां पे हमारा जो इस रूल से फोर्स आया वो आया यहां पे इनटू दी प्लेन।
बहुत सिंपल है, ठीक है। फोर्स निकालना सिंपल है, अलग से निकालो फोर्स, थंब रूल से डायरेक्शन निकालो अलग से। जब मैग्नीट्यूड पता लग गया, डायरेक्शन पता लग गई, तो पूरा फोर्स ही तो निकल गया वेक्टर में। यही दो चीजें तो होती हैं, ठीक है। दोनों अलग अलग निकालो बहुत मस्ती में, ठीक है। हमने निकाला, आंसर आ गया, फोर्स निकल गया, केस टू खत्म। अब आता है केस थ्री, ठीक है। केस थ्री देखो भैया जरा, केस थ्री क्या होता है। केस थ्री, केस थ्री में क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है इस तरफ और current carrying wire वो ये है ए बी, करंट जा रहा है इस तरफ आई, मैग्नेटिक फील्ड है इस तरफ, बिल्कुल ठीक ऐसे। अब पहले ही कितना एंगल बना रखे हैं, यहाँ पे थीटा एंगल बना रखे हैं, पहले से ही थीटा एंगल बना रखे हैं, ठीक है। अब ये याद रखिए कि ये जो एल वेक्टर है ये करंट की डायरेक्शन में होता है। ये जो हमारा एल वेक्टर है, ये जो ए बी है जिसकी लेंथ है एल, ए बी की लेंथ है एल, तो ये जो एल वेक्टर है ये इसी डायरेक्शन में है। देखो ये जो एल वेक्टर है इसी डायरेक्शन में है। इस एल वेक्टर के मैं दो कंपोनेंट कर सकता हूं। ये जो एल वेक्टर है ये थीटा एंगल बना रहा है मैग्नेटिक फील्ड के साथ, ठीक है। तो इस एल वेक्टर के मैं दो कंपोनेंट जो हैं वो कर सकता हूं, बिल्कुल ठीक। कैसे कैसे करेंगे, कैसे कैसे करेंगे, कैसे कैसे करेंगे भाई, देखो ये रही हमारी मैग्नेटिक फील्ड। वैसे करने की जरूरत तो नहीं है, बहुत सिंपल है, दूसरा तरीका अपनाते हैं। अरे Magnetic Force जो होती है वो कितनी होती है, वो होती है I L cross B. अरे हम इसका अगर मैग्नीट्यूड निकालें तो कैसे निकालोगे मैग्नीट्यूड? फोर्स का मैग्नीट्यूड निकालना है तो वो हो जाएगा I L की वैल्यू यानी कि एल का मैग्नीट्यूड, बी का वैल्यू यानी कि बी का मैग्नीट्यूड, और उनके बीच में एंगल का जो साइन है, तो I B L sine theta सीधा फोर्स का वैल्यू हो गया, ठीक है। और अगर हमें इसकी अब डायरेक्शन निकालनी है तो बहुत सिंपल है, सारी फिंगर्स को रखो ऐसे, सारी फिंगर्स को रखो एल के डायरेक्शन में, फिर पाम को डालो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, और फिर फिस्ट बना लो इसका, और थंब आया इनटू दी प्लेन, है ना भाई। तो यहां पर जो हमारा थंब आ रहा है is into the plane, thumb directed into the plane. बहुत सिंपल है, जो थंब है वो इनटू दी प्लेन है, तो इसका मतलब फोर्स की डायरेक्शन इनटू दी प्लेन है और वैल्यू ये रही, दोनों चीजें निकल आई, ठीक है, हमारा फोर्स निकल गया, सिंपल, ठीक है। अब आते हैं केस फोर कि अगर वायर सीधी नहीं हुई, टेढ़ी मेढ़ी हुई तो क्या करना है। अब हम सीखेंगे शॉर्टकट, बिल्कुल ठीक, अब हम सीखेंगे शॉर्टकट। तो चलो शॉर्टकट सीखते हैं भाई, केस फोर जो कि हमारा शॉर्टकट भी है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है।
केस फोर सीखना है अब हमें, ये रहा केस फोर सीखते हैं, केस फोर, ठीक है। केस फोर बहुत ध्यान से देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारा फोर्स है कुछ, मतलब ये हमारा कुछ ऐसा है, वायर है, ठीक है ना। ये हो गया ए, ये हो गया बी, और उसमें करंट जा रहा है ऐसे, ठीक है, ऐसे जा रहा है करंट। आर्बिट्रेरी शेप्ड वायर है, ठीक है, तो आर्बिट्रेरी शेप्ड वायर है, आर्बिट्रेरी शेप्ड वायर ऐसे, ठीक है। ये आर्बिट्रेरी शेप का वायर हो गया, कुछ भी हो सकता है इसका वैल्यू, ठीक है ना, कुछ भी शेप हो सकती है इसकी, स्ट्रेट नहीं है, बस कुछ भी आर्बिट्रेरी शेप्ड का वायर है। ओके, अब इसमें हमें फोर्स निकालनी है, तो मैग्नेटिक फील्ड जो है लेट कर लेते हैं आउट ऑफ द प्लेन है, let magnetic field is out of the plane, बिल्कुल ठीक। मान लेते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड जो है वो बाहर की तरफ है, ऐसे डॉट बना देते हैं मैग्नेटिक फील्ड को। सर ये भी बी है, ये भी बी है, अरे मैग्नेटिक फील्ड का ये इसको सी लिख देते हैं, ठीक है भाई, हो गया। तो ये बी हो गया, बाहर की तरफ है मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, आउट ऑफ द प्लेन है ऐसे। ये भी चीज हो गई क्लियर। अब इस पे फोर्स कैसे लगेगी वो शॉर्टकट सीखते हैं, ठीक है। तो अब कंडीशन आती है, कंडीशन, कंडीशन क्या है, कंडीशन क्या है भाई, कंडीशन है, बहुत सिंपल सी कंडीशन है। कंडीशन इफ, अगर, अगर मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म है, if magnetic field is uniform, magnetic field क्या होनी चाहिए भाई, हर जगह सेम, ठीक है ना। If magnetic field is uniform, इसका मतलब क्या है, value is same everywhere, everywhere, हर जगह डायरेक्शन और वैल्यू सेम होनी चाहिए, समान होनी चाहिए, यूनिफॉर्म होनी चाहिए। अगर ऐसा होता है, इफ बी इज यूनिफॉर्म, ठीक है, then, then replace arbitrary wire, arbitrary shaped wire by a straight wire, by a straight wire. A straight wire कैसे फॉर्म होगी? Formed by joining end points, formed by joining end points.
ठीक है, ये है इसका शॉर्टकट, ये कंडीशन है, ये फुलफिल होती है तो ही लगाओगे, ठीक है। तो ये है इसकी शॉर्ट ट्रिक, बहुत छोटी ट्रिक है, ठीक है। क्या बोला है ये? ये बोला है कि एक आर्बिट्रेरी शेप्ड की वायर है, कुछ भी शेप हो सकती है इसकी, मैग्नेटिक फील्ड जो है वो बस यूनिफॉर्म होना चाहिए, इतना ही चेक करना है। अगर मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म है तो इस आर्बिट्रेरी शेप की जो वायर है इसको मैं, इसके जो एंड पॉइंट्स हैं ए एंड सी, ओके, इन दोनों को ज्वाइन करके एक स्ट्रेट वायर बनाऊंगा, ऐसे इन दोनों को ज्वाइन करके एक स्ट्रेट वायर बनाऊंगा। करंट जा रहा है ए से सी तक, तो इस स्ट्रेट वायर में भी करंट जाएगा ए से सी, ओके। तो मैं इसको क्या करने वाला हूं भैया, इसको हम रिप्लेस करने वाले हैं, ठीक है। इसको रिप्लेस कर दो, बहुत सिंपल है। इसको क्या कर दो भाई, रिप्लेस। तो हम ए से लेके सी तक की एक स्ट्रेट वायर ले लेंगे ऐसे ऐसे, जिसमें करंट जा रहा है A to C, magnetic field है बाहर, बिल्कुल ठीक, मैग्नेटिक फील्ड है बाहर। हम इसकी लेंथ लेंगे, अब अब हम इसकी लेंथ ले लेंगे, इसकी लेंथ ऐसे एल, ठीक है, इसकी लेंथ लेंगे। अब हम यहां पर ये एल वेक्टर हमारा ये वाला हो गया। तो अब, अब अगर हमें फोर्स निकालनी है इस पे तो कैसे निकालेंगे भाई? मैग्नेटिक फोर्स जो होती है वो होती है I L cross B straight wire के लिए, ठीक है। तो हमने जो कर्व्ड वायर थी, जो आर्बिट्रेरी शेप्ड वायर थी, उसको स्ट्रेट में कन्वर्ट कर दिया, और अब हम ये फॉर्मूला बहुत आराम से लगा सकते हैं बिना इंटीग्रेट करे, ठीक है। तो I L cross B ऐसे सीधा सीधा लगाएंगे हम मजे में। तो एफ एम का जो वैल्यू होगा, आई का वैल्यू, इस लेंथ का value, length of A to C सीधा इंटू बी, बी यूनिफॉर्म है, ठीक है। और एंगल कितना है, एंगल कितना है, एल है इस तरफ, मैग्नेटिक फील्ड है बाहर की तरफ, ऐसे बाहर की तरफ, तुम्हारी तरफ, ठीक है ना। तो ये जो पेन है इसको मैंने ऐसे बाहर की तरफ रख दिया, तो ये जो एल है ये प्लेन में है ऐसे, ये जो एल है ये ऐसे है, ठीक है ना। बी जो है वो तुम्हारी तरफ है, ठीक है ना, एल ऐसे है, बी जो है तुम्हारी तरफ है। तो ये एंगल कितना हुआ भाई, ये एंगल हुआ 90 डिग्री, बहुत सिंपल, ठीक है। तो ये एंगल हुआ 90 डिग्री, तो यहाँ पे जो इनके बीच में एंगल आएगा वो 90 डिग्री आएगा, जो कि 1 हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा फोर्स का आ गया। और डायरेक्शन भी बहुत सिंपल है, सारी फिंगर्स करंट की डायरेक्शन में, पाम मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, ठीक है। और फिर मैं इनको बंद कर लूंगा तो फोर्स इस तरफ आई, तो इस पूरी वायर पे जो फोर्स लगेगी वो थोड़ी टेढ़ी लगेगी और वो ऐसे लगेगी। ये डायरेक्शन हो गया।
क्लियर होगी सबको बात ये कि अगर कोई टेढ़ी मेढ़ी वायर आती है तो भाई घबराना नहीं है। उन टेढ़ी मेढ़ी वायर में पहले चेक करो क्या मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म है, जो कि 99.99% केसेस में होगी, हमारे सिलेबस में ही वही है, ठीक है। तो ये चीज है हमारा आड़ी टेढ़ी वायर है और उसमें मैग्नेटिक फील्ड जो है वो यूनिफॉर्म है, तो हम दोनों एंड पॉइंट्स को जोड़ के एक स्ट्रेट वायर बना लेंगे और उस पर फोर्स निकालेंगे, टेढ़ी वायर को हम भूल ही जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा शॉर्टकट हो गया। तो अब करते हैं इस पे थोड़े बहुत क्वेश्चन, ठीक है ना। तो क्वेश्चन करते हैं भैया। तो एक छोटा सा टॉपिक है पहले वो पढ़ लेते हैं। ये भी टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत ज्यादा आता है jee mains में और एडवांस में। तो पहले एक काम करते हैं, इसको बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं। तो देखिए भाई क्या लिखा हुआ है इसमें, इसमें लिखा हुआ है force between two parallel current carrying wires. हमें फोर्स निकालनी है दो पैरेलल current carrying वायर्स पर, ठीक है, जो इन्फानाइट वायर्स हैं एक्चुअली में। कैसी वायर्स हैं ये सारी? ये इन्फानाइट वायर्स हैं। तो देखो ये एक वायर है जिसमें करंट जा रहा है ऊपर I1, ऊपर की तरफ जा रहा है, ये इन्फानाइट वायर है ऐसे, ठीक है। ये माइनस इन्फिनिटी है और ये प्लस इन्फिनिटी है, बिल्कुल इस तरीके से। और जो दूसरी वायर है वो let us से ये रही। अब इसमें भी करंट जो है वो सेम डायरेक्शन में जा रहा है और ये भी जो है ये एक इन्फानाइट वायर है ऐसे, ठीक है। तो ये दो इन्फानाइट वायर्स हैं, एक में करंट है I1, एक में करंट है I2, और दोनों में सेम डायरेक्शन में ही करंट जा रहा है और इनके बीच में let us से जो डिस्टेंस है वो R है। अब हमें इन दोनों पे निकालना है कि ये एक दूसरे पे कितना फोर्स लगा रही होंगी, Magnetic Force, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे भाई? ये जो करंट है, ये वाला जो करंट है, ये वाली जो वायर है I1, इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड I2 पे कितनी होगी, ठीक है। पहले तो ये निकालेंगे भाई, force on current carrying wire क्या होता है, I L cross B, ठीक है। और वो जो B होता है वो एक्सटर्नल होता है। तो अगर हमें फोर्स निकालना है I2 पे, ठीक है, फोर्स निकालना है अगर हमें फोर्स ऑन करंट, अगर हमें फोर्स निकालना है on wire carrying current I2, ठीक है, let us से वो I2 current जो है कैरी, जो कैरी कर रही है, इस पे हमें फोर्स निकालना है, बिल्कुल ठीक, इस पे निकालना है तो इस पे कितना आएगा फोर्स, इसका करंट I2, इसकी लेंथ L cross, और इसकी इस पे जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड होगी, ये जो B होता है ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड होता है, समझ में आया क्या? ये I2 जो है ये अपनी भी एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर रहा होगा, अपनी ही मैग्नेटिक फील्ड अपने ही भी फोर्स नहीं लगाती। I2 की मैग्नेटिक फील्ड I2 पे फोर्स नहीं लगाएगी। हम अपने ही हाथों से अपने आप को धक्का नहीं दे सकते, हम अपने ही हाथों से अपने आप को ऊपर नहीं उठा सकते, ठीक है ना। तो इस वायर की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इसी पे फोर्स नहीं लगा सकती। तो इस पे फोर्स किसकी मैग्नेटिक फील्ड लगाएगी? एक्सटर्नल I1 की मैग्नेटिक फील्ड, बिल्कुल ठीक। तो I2 L cross B external, और ये जो मैग्नेटिक फील्ड होगी ये B होगा due to wire carrying current I1, बिल्कुल ठीक। तो पहले मैग्नेटिक फील्ड निकाल लेते हैं, ठीक है। अब क्योंकि हमें पहले निकालना है फोर्स का मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड कितना होता है भाई? I2 into length of wire, into length of wire, बिल्कुल ठीक, into magnetic field external I1 की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड आएगी वो, ठीक है। डायरेक्शन अभी निकालते हैं, पहले मैग्नीट्यूड निकाल लेते हैं। तो अब बी आई वन निकालना है, I one की वजह से इस पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी। तो अब I one की जो मैग्नेटिक फील्ड होगी, ये इन्फानाइट current carrying wire है भाई। सबसे पहले तो डायरेक्शन निकालते हैं भाई, बी की जो डायरेक्शन होगी, इस करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड जो होती है कैसे निकालते हैं, जो थंब होता है वो स्ट्रेट होता है, ये करंट भी है स्ट्रेट, तो थंब को रखेंगे करंट की डायरेक्शन में, और मेरी उंगलियां देखिए इनटू दी प्लेन जा रही है, बिल्कुल ठीक। करंट जा रहा है ऐसे ऊपर, तो उसके डायरेक्शन में थंब रखो और देखो ऐसे घूमेंगी मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, ठीक है ना। तो जब मैग्नेटिक फील्ड ऐसे घूमेगी वो इसके अंदर जाएंगी, बिल्कुल ठीक, जैसे मेरी फिंगर्स जा रही थी। तो यहां पर हर जगह, यहां पर हर जगह, हर जगह, हर जगह मैग्नेटिक फील्ड जो होगी वो इनटू दी प्लेन होगी हर पॉइंट पर, ठीक है ना। हर पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी ड्यू टू I one वो इनटू दी प्लेन होगी, और वैल्यू कितना होगा उसका, mu naught I upon two pi R. यही तो मैग्नेटिक फील्ड होती थी इनफाइनाइट current carrying wire की वजह से। आई की जगह बस I one आएगा, क्योंकि I one के करंट की वजह से हम मैग्नेटिक फील्ड निकाल रहे हैं। तो यही चीज हम यहां डालेंगे, तो ये चीज अगर हम यहां डाल देंगे तो हमारा फोर्स जो है वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा म्यू नॉट, कितना आ जाएगा भाई, आई टू आएगा, एल आएगा, और बी आई वन की जगह क्या लिखेंगे, mu naught I one upon two pi R. बहुत सिंपल है। तो यहां से हमारा जो फोर्स आया, यहां से हमारा जो फोर्स का मैग्नीट्यूड आया वो कितना आया, mu naught I one I two upon two pi R, और लेंथ से डिवाइड कर देते हैं, तो ये हमारी हो गई force per unit length, force Per unit length, है ना भाई, क्योंकि लेंथ तो हमें पता ही नहीं है। इन्फानाइट वायर है भाई, इन्फानाइट वायर की लेंथ इन्फानाइट होगी। ओके, तो जितनी भी लेंथ हो सकती थी इसकी एल उससे डिवाइड मार दो ताकि फोर्स पर यूनिट लेंथ आ जाए कि एक सेंटीमीटर की जो इस पे वायर है उस पे कितनी फोर्स लग रही है वो पता लग जाए। एक सेंटीमीटर की वायर पे कितनी फोर्स लग रही है, फिर से एक सेंटीमीटर की वायर पे कितनी फोर्स लग रही है, फिर से एक सेंटीमीटर की वायर पे कितनी फोर्स लग रही है, फिर से एक सेंटीमीटर की वायर पे कितनी फोर्स लग रही है, और सारी फोर्सेस ऐड कर दोगे तो इन्फानाइट वायर पे फोर्स आ जाएगी, ठीक है ना। अब फोर्स ऐड नहीं कर सकते क्योंकि वायर इन्फानाइट है, ठीक है, इसलिए हमने फोर्स निकाला है इसमें पर यूनिट लेंथ, और वो कितना आया, वो इतना आया। अब आते हैं डायरेक्शन पर, ठीक है, ये हो गया फॉर्मूला। और ये फॉर्मूला तो मैं तुमको सही बताऊं तो अगर मतलब मन से याद रखना ये, ये चीज, ठीक है, मस्ट रिमेंबर, मस्ट रिमेंबर। मुझसे तो नींद में पूछ लोगे तो बता दूंगा ये, ठीक है, ऐसे याद कर रखा है ये, क्योंकि यही इसी पे ही क्वेश्चंस आ रखे हैं jee mains में, ठीक है। देखेंगे अगली क्लास में jee mains में एडवांस में इससे बहुत क्वेश्चन आ रखे हैं, तो देखेंगे वो, ठीक है। तो ये चीज हमारे पास हो गई। अब आते हैं डायरेक्शन पर। तो डायरेक्शन देखो, डी एल किस तरफ है, करंट की डायरेक्शन जो है वो ऊपर की तरफ है, डी एल है ऊपर की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड है इनटू दी प्लेन। तो देखो भाई, सारी फिंगर्स डी एल की डायरेक्शन में, जो पाम है वो इनटू दी प्लेन, क्योंकि magnetic field into the plane है, और हमने बंद किया तो फोर्स इस तरफ आया, तो यहां पे जो फोर्स आएगा वो इस तरफ आएगा, Magnetic Force. सिमिलरली ये जो इस पे फोर्स लगाएगा Newton third law, magnetic force इस तरफ आएगा। सेम फोर्स दोनों एक दूसरे पर लगाएंगे न्यूटन थर्ड लॉ की वजह से, और फोर्सेस सेम होंगी और इक्वल एंड ऑपोजिट होंगी। तो ये जो लाइक करंट्स हैं जो सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, like currents, like charges repel करते हैं, लाइक करंट्स अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है, ऐसा याद रख सकते हो भैया। हमें यह याद रहता है कि लाइक चार्जेस क्या करते हैं, रिपेल, लाइक करंट्स उसका उल्टा करेंगे, अट्रैक्ट। ओके, तो यहां से हमने क्या चीज सीखी, यहां से हमने ये चीज सीखी, क्या चीज सीखी भाई, दो चीजें सीखी, ठीक है। पहली चीज क्या सीखी कि भैया अगर ये इन्फानाइट current carrying wires हैं, ठीक है, ऐसे इन्फानाइट है और लाइक करंट्स हैं, मतलब सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। Okay, if currents are going in the same directions, if currents are in same direction, that is like currents, like currents है, ठीक है। लाइक चार्जेस मतलब दोनों पॉजिटिव या दोनों नेगेटिव, लाइक करंट्स मतलब दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो लाइक करंट्स जो होते हैं, जो दोनों सेम डायरेक्शन में जाते हैं, ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है ना। लाइक करंट्स ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है ना। So they attract each other, like currents, if currents are in the same direction, wires will attract each other, वो अट्रैक्ट करेंगी एक दूसरे को, बिल्कुल ठीक, पहली बात। दूसरी बात, अगर अनलाइक करंट्स हैं तो क्या करना चाहिए भाई फिर बता दो, बता दो क्या होगा। अरे जल्दी बताओ भाई क्या होगा फिर। इफ करंट्स आर अनलाइक तो ये फिर रिपेल करेंगे, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो if currents are unlike, if currents are in opposite direction, अगर करंट ऑपोजिट डायरेक्शन में है, है ना, that is unlike currents, that is unlike currents, बिल्कुल ठीक। तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे, है ना, wires will repel each other, ठीक है। तो इसमें याद क्या क्या रखना है, basically like attract, unlike repel, ठीक है, बिल्कुल चार्जेस का उल्टा। और मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स कितना होगा, फोर्स पर यूनिट लेंथ कितनी होगी, magnetic force per unit length जल्दी से बताओ वो कितनी हो जाएगी, हो जाएगी mu naught I one I two upon two pi R, दोनों ही केसेस में। तो ये बहुत फेमस केस है, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, डेरिवेशन भी पूछी जाती है, मेंस में भी आता है, एडवांस में भी आता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। चलो फिर बड़े आगे क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं अब सीधा। तो ये आ गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Find magnitude and direction of force, magnitude भी निकालना है, डायरेक्शन भी निकालनी है फोर्स की on the following current carrying wires, ठीक है ना। तो यही एक current carrying wire है हमारे पास अभी। डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड वो बता रखी है इस वाले केस में, ठीक है ना। तो भाई देखो जरा कैसे निकालोगे सोल्यूशन इसका, बहुत सिंपल है। पॉज करो फटाफट वीडियो, अरे वीडियो को फटाफट पॉज करो, सॉल्व करो, सिखा चुके हैं ये, ठीक है। तो कैसे निकालोगे भाई फोर्स? फोर्स बहुत सिंपल है। फोर्स का फॉर्मूला होता है I L cross B for straight wires, for straight current carrying wires. और ये वायर जो है ये स्ट्रेट ही है, बिल्कुल ठीक, स्ट्रेट current carrying wire है। तो फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होगा पहले निकालेंगे, कितना आएगा भाई, आई, करंट कितना है, आई नॉट है, आई नॉट देखो लेंथ का वैल्यू एल है और मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू है बी नॉट, और लेंथ और मैग्नेटिक फील्ड में एंगल कितना है भाई, लेंथ का वेक्टर है ये वाला L vector, magnetic field vector है ये वाला बी नॉट, और उनके बीच में ये एंगल जो है ये है 60 डिग्री, ठीक है भाई, ये है 60 डिग्री। बहुत सारे बच्चे इसको देख के 30 ही डाल देते हैं। एल और बी के बीच का एंगल, ये जो थीटा होता है, ये थीटा क्या होता है, angle between L vector and B vector. वो 30 डिग्री नहीं है, वो 60 डिग्री है, ठीक है। तो यहां पे थीटा को हम डालेंगे यहां पे 60 डिग्री, तो कितना आ जाएगा, I naught L B naught sine 60 is root three by two. ये हमारा फोर्स का हो गया वैल्यू। अब बताते हैं डायरेक्शन। तो डायरेक्शन में एल क्रॉस बी, तो पहले सारी फिंगर्स एल की डायरेक्शन में ऐसे, ठीक है ना, और सारा पूरा जो पाम है जिस तरफ मैग्नेटिक फील्ड जा रहा है उस तरफ ऐसे ऐसे जाएंगे, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड पाम, ठीक है ना। फिंगर्स को ऊपर रखते हुए अपने पाम को मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में लेके जाना है ऐसे, ठीक है ना, ऊपर की तरफ। तो फिंगर्स को ऐसे ही रखना है और इस तरफ लेके जाना है। अब मेरा जो थंब आया, देख रहे हो, थंब इनटू दी प्लेन आएगा, इनटू दी प्लेन, ठीक है। तो ये जो फोर्स है इसकी डायरेक्शन जो है डायरेक्टेड इनटू दी प्लेन, ऐसे, ओके। तो ये हम इस तरीके से क्वेश्चन करने हैं। तो अब अगर ये क्वेश्चन समझ में आ गया है भैया, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये नेक्स्ट क्वेश्चन करो, इसमें भी हमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन ही निकालना है, ठीक है। तो अब ये कैसे निकालेंगे भाई, ये तो कर्व्ड वायर है, ये स्ट्रेट वायर नहीं है, ये कर्व्ड वायर है। तो सबसे पहली चीज जो हमने इसमें नोट करी, it is not a straight wire. ये स्ट्रेट वायर तो नहीं है, ये कर्व्ड वायर है, ओके। दूसरी चीज हमने नोट करी कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये यूनिफॉर्म है। ये मैग्नेटिक फील्ड जो है ये नॉन यूनिफॉर्म नहीं दे रखी, तो मतलब ये यूनिफॉर्म है, कुछ नहीं बता रखा है तो ये यूनिफॉर्म है, ठीक है। तो अब हमने देखा कि जो मैग्नेटिक फील्ड है इज यूनिफॉर्म. मैग्नेटिक फील्ड जो है भाई हर जगह बराबर है, हर जगह सेम है, यूनिफॉर्म है। तो तीसरी चीज हम बोलेंगे कि हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये पॉइंट हम ले लेते हैं ए और ये पॉइंट ले लेते हैं सी, और करंट जा रहा है ऐसे, तो हम इसको एक स्ट्रेट वायर से रिप्लेस कर सकते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है ना, एक straight wire joining the end points, joining the end points. तो मैं इसको क्या करूंगा, अब एक स्ट्रेट वायर से रिप्लेस कर दूंगा, है ना, विच इज ए सी, ऐसे। ये ए हो गया और ये हो गया सी, विच इज ए सी। अरे क्लियर है, ए सी एक वायर ले ली मैंने। अब इसकी लेंथ, करंट कहां से कहां जा रहा है, सी से ए, तो यहां पे भी करंट जो हम होगा सी से ए भेज देंगे, आई नॉट, बिल्कुल ठीक। मैग्नेटिक फील्ड जो है वो बाहर की तरफ है, बी यूनिफॉर्म, और लेंथ जो है एसी की वो है डायमीटर के बराबर, यानी कि ट्वाइस ऑफ रेडियस। तो फोर्स बहुत आराम से निकलेगा। फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होता है वो होता है current into length into magnetic field into उनके बीच का एंगल जो होता है उनका साइन। अब लेंथ है इस तरफ, मैग्नेटिक फील्ड है तुम्हारी तरफ, बाहर की तरफ। ये जो एंगल है ये तो 90 डिग्री दिख रहा है ना भाई साफ साफ, तो ठीक है, तो यहाँ पे हम 90 डिग्री लिख देंगे और साइन थीटा आ जाएगा 1। तो हमारी फोर्स का वैल्यू आ गया है I naught two R B naught. अच्छा ये क्वेश्चन नंबर है हमारा 2, तो फटाफट मेरे को कमेंट में बताओ, मेरे को पता मैग्नीट्यूड तो सब निकाल लोगे, डायरेक्शन बताओ कमेंट्स में, फटाफट बताओ इसमें डायरेक्शन जो होगी वो किस तरफ होगी, जल्दी से बताइए। एल इस तरफ है, करंट की डायरेक्शन में एल है, सारी फिंगर्स उस तरफ, मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ है तो पाम बाहर की तरफ ऐसे, और फिर मैं इसको करूंगा तो थंब ऊपर की तरफ आएगा, तो यहाँ पे मैग्नेटिक फोर्स जो आएगा यहाँ पे किस तरफ आएगा, ऊपर की तरफ। बहुत सिंपल है, ठीक है। फोर्स भी निकल गया है और डायरेक्शन भी निकल गया है, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो वही चीज है, मैग्नीट्यूड भी निकालना है और डायरेक्शन ऑफ फोर्स भी निकालना है, बिल्कुल ठीक। अब इस केस में क्या करें, ये तो क्लोज्ड वायर है, क्लोज्ड लूप है। देखो पहले करंट ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया और फिर ऐसे गया, तो ये हमारा आ गया एक क्लोज्ड लूप, ठीक है। और हमें इस केस में क्या निकालना है, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड निकालना है क्लोज लूप में, ठीक है। तो देखते हैं कैसे निकलता है, पहले तो ये हम ये देख ही लेते हैं, ठीक है। देखो भाई सीधी सीधी, इन ईच साइड सॉल्यूशन में देखो जरा, हर साइड का, ठीक है, फॉर ईच साइड, हर साइड का अगर देखोगे, कोई भी साइड देख लो, ए से सी, सी से डी, डी से ई, कोई भी साइड देख लो, A C, C D, D E, E A, कुछ भी साइड देख लो, है ना। मैग्नीट्यूड जो होगा फोर्स का वो कितना आएगा, current into magnetic field into length into उनके बीच का जो एंगल है उनका साइन। अब लेंथ इस केस में ऊपर है, इस केस में इधर है, इस केस में इधर है, इस केस में इधर है, और मैग्नेटिक फील्ड है बाहर की तरफ, ठीक है ना। तो एंगल 90 है हर केस में, थीटा जो है वो 90 डिग्री हो जाएगा फॉर ईच साइड, हर साइड में।
तो जो मैग्नीट्यूड आएगा वो कितना आ जाएगा भैया, हर साइड पर Magnetic Force IBL लग रहा होगा, है ना। इस पे भी आईबीएल, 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 है ना। तो स्क्वायर की हर साइड पर जो मैग्नीट्यूड होगा Magnetic Force का वो आईबीएल होगा, सेम होगा हर जगह, ठीक है। अब आते हैं डायरेक्शन पर, अब आते हैं डायरेक्शन पर। तो डायरेक्शन भैया जरा ध्यान से देखोगे, पहले हम ये वाली वायर ले लेते हैं, ए सी वाली वायर, ऐसे वाली वायर। तो इस पे फोर्स भैया किस तरफ लग रहा है, एल किस तरफ है, एल है, करंट है ए से सी, तो एल भी ए से सी, तो सारी फिंगर्स इस तरफ, पाम जो है वो बाहर की तरफ, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड भी बाहर की तरफ है। इसको हमने बंद कर दिया ऐसे, तो फोर्स लगी नीचे की तरफ, इस पे फोर्स लगेगी नीचे की तरफ, ठीक है। कितनी force, I naught B L, ठीक है। सिमिलरली इसमें करंट का डायरेक्शन बदल गया, ऐसे जा रहा है, तो सारी फिंगर्स इस तरफ करंट की डायरेक्शन में, लेंथ की डायरेक्शन में, पाम मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में बाहर है, तो थंब आया ऊपर की तरफ, ठीक है, तो उतना ही फोर्स ऊपर लगेगा, which is I B L. Similarly इन दोनों केसेस में निकाल के देखो, एल नीचे की तरफ बाहर की तरफ, तो इसमें फोर्स इस तरफ लगेगा, और सिमिलरली इसमें फोर्स इस तरफ लगेगा। सारी फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, नेट फोर्स जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पे जो नेट फोर्स है वो आ जाएगा जीरो, सिंपल केस, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, इनको निकालना है, ये मेंस का ही क्वेश्चन है, ठीक है, ज्यादा मुश्किल नहीं है, पर ये है तो मेंस का ही क्वेश्चन, ओके। तो ये सिंपल सिंपल क्वेश्चंस हैं, अभी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, ठीक है। तो आप इन सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करिए, आज के सारे नोट्स, ठीक है, उनको प्रॉपरली रिवाइज करिए। डीपीपी में जो क्वेश्चंस होते हैं वो बहुत अच्छी बात है, और जो नहीं हो रहे आप ये मान के चलिए कि उनके कंसेप्ट हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ाएंगे जरूर, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास का वेट करिए, उसके बाद उनको करने की कोशिश करिएगा। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट क्लास के अंदर नए कॉन्सेप्ट्स के साथ। ओके बच्चों, बाय बाय।